स्वागत है आप सभी का Manoj study centre YouTube channel पे। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आज हम Ankit bhati Sir की जो बुक है इसमें हम मैथ का सेक्शन लेकर आए हुए हैं, घातांक और घात। चलिए सभी लोग वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। Good morning, good morning, good morning Sulabh Shukla, good morning. चलिए यहाँ पर देखते हैं, आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा क्वेश्चन नंबर पहला, आपको जवाब देना है। यदि सिक्स की पावर एम बराबर आपका लिखा हुआ छियालीस हज़ार छः छप्पन है तो सिक्स की पावर एम माइनस टू की कीमत क्या होगी? देखिए ऐसे प्रश्नों को आप बहुत ही आसान तरीके से लगा सकते हैं जब भी एग्जाम में आते हैं। और यहाँ पर देखने, देखते हैं कैसे लगाएँगे। सभी लोग देखिए कमेंट करते रहिए, जवाब देते रहिए। और यहाँ पर देखिए जवाब देना है, राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा, देखिए कैसे लगाएँगे। सबसे पहले आपको ध्यान देना है, यहाँ पर सिक्स की पावर एम दिया गया है और यहाँ पर हमसे छः, सिक्स की पावर एम माइनस टू की कीमत पूछा गया है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, छः की पावर एम इंटू लिख सकते हैं छः की पावर माइनस दो। ये बात आप लिख सकते हैं क्योंकि देखिए जब बेस सेम होते हैं तो दोनों ही गुणा में पावर क्या होती है, ऐड होती है। यानी एम और माइनस टू को ऐड करेंगे तो एम माइनस टू आएगा। और इस तरीके से यहाँ पे हम जो लिख सकते हैं, ठीक है ना, तो इसको हम फिर इस तरीके से और लिख सकते हैं, सिक्स की पावर माइनस टू है, ये नंबर हमेशा ऊपर है, इसको अगर बटे में लिख दें तो इसको हम सिक्स की पावर टू लिख सकते हैं। हमेशा याद रखिए जब भी माइनस में पावर हो उसको नीचे बटे में लिख दीजिए, एक के बटे में, वो हमेशा प्लस में पावर कन्वर्ट हो जाती है। अब आप कहेंगे ये तुम्हारा सिक्स की पावर एम हो गया और ये हमारा छत्तीस हो गया। क्वेश्चन में सिक्स की पावर एम हमें दिया गया है छियालीस हज़ार छः छप्पन, तो आपको यहाँ पर लिखना है छियालीस हज़ार छः छप्पन और यहाँ पर बटे में छत्तीस आया, इससे भाग दे देंगे, आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। जब भाग देंगे तो आपका आंसर आएगा यहाँ पर बारह सौ छियानवे। कितना आएगा, बारह सौ छियानवे आएगा। इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। तो कहने का मतलब जो सवाल है हमारे काफ़ी आसान है, इस तरीके से आप लगाएँगे आपका आंसर आ जाएगा। विकल्प नंबर बी नंबर आपका करेक्ट आंसर आपका होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, यहाँ पर देखिए नेक्स्ट प्रश्न है सेकेंड नंबर। यहाँ पर देखिए आपको बताना है मान निर्णय करें और यहाँ पर आपके घातांक करणी टाइप में दिए गए हैं। तो देखिए यहाँ पर दो की पावर चार है, जब भी वर्गमूल अगर ऐसे साइन बना हो, यहाँ पर अगर कोई घा-, करणी ना लिखी हो तो यहाँ पर हमेशा दो मान के चलते हैं, ठीक है ना। इसका मतलब जैसे आपने पढ़ा होगा, जैसे मान लो यहाँ दो लिखा है, यहाँ एक्स लिखा है, तो इसको हम लिख सकते हैं एक्स की पावर एक बटा दो। मतलब यहाँ पर जो भी वैल्यू होगी उसको हम पावर यानी एक बटे के नीचे लिख सकते हैं। अगर यहाँ तीन होता तो एक बटा तीन लिखते, चार होगा तो एक बटा चार। यहाँ पर दो की पावर चार है ना, तो इसको हम आपसे कहेंगे क्या लिखेंगे, तो आप कहेंगे दो की पावर चार और इसको एक बटा दो लिख सकते हैं। इसकी करनी दो यहाँ पर नहीं भी लगा है तो दो मान के चलते ही है। अब यहाँ पर इसको गुणा कर लेंगे, पावर के ऊपर पावर अगर होता है तो गुणा हो जाता है, आपने पढ़ा होगा ए की पावर एम है, और अगर इसकी पावर एन है तो ए की पावर एम इंटू एन होता है। ये आपने कॉन्सेप्ट जरूर पढ़ा होगा। तो इसी प्रकार जब इसको करेंगे तो दो दूनी चार आएगा, यानी इसका मान चार आएगा। इसकी वैल्यू कितनी आ गई, इसकी वैल्यू आपकी चार आ गई।
इसी प्रकार इसको सॉल्व करेंगे, देखो यहाँ पर चार की पावर तीन लिखेंगे चौंसठ, इसकी पावर एक बटा तीन है, यानी यहाँ पर आपका कट जाएगा, इस तरीके से आपका आएगा ना चार की पावर तीन और इसकी पावर एक बटा तीन, तो लिखा ही है करनी में, ये भी कटेगा ना, तो आंसर आएगा आपका यहाँ पर कितना आएगा, चार आ जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर कितना आपका आ जाएगा, चार आ जाएगा। और यहाँ पर पूछा क्या क्या है, अच्छा इसका मान पूछा गया, इनको जोड़ना है, चलो ठीक है, चार प्लस चार आ गया। अभी एक और नंबर बचा हुआ है, इसको देखिए सॉल्व करेंगे तो दो की पावर एट है और इसको एक बट्टे चार लिखेंगे ना ऐसे, चार दूनी आठ, और यहाँ पर दो की स्क्वायर यानी यहाँ पर भी चार आएगा। तो कहने का मतलब दोस्तों चार चार तीन बार आया है ना, तो आंसर आपको जोड़ने पे कितना आ जाएगा, बारह। विकल्प आपका यहाँ पर आंसर ए नंबर होगा। ए नंबर जिनका भी आंसर आ रहा है ना, बिल्कुल सही जवाब है। ए नंबर यहाँ पे आंसर क्या होगा, बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। आगे हम बढ़ते हैं, देखिए इसको कैसे लगाएंगे, यहाँ पर ये लिखा हुआ है और सबसे पहले देखिए यहाँ पर पूछा गया है एन का मान क्या होगा, तो दोनों तरफ आप क्या करिए, वर्ग कर दीजिए। दोनों तरफ क्या करिए, वर्ग कर दीजिए। जब वर्ग करेंगे तो ये आपका आएगा, इधर वर्ग करेंगे, यहाँ लिख दे रहे हैं, देखो ग्यारह अंडर रूट एन का स्क्वायर बराबर, यहाँ पर भी वर्ग आपको करना है। ऐसे प्रश्नों को हमेशा वर्ग कर दिया करिए दोनों तरफ, फिर इससे कुछ ना कुछ आपका सिंप्लीफाई आपका होगा। अब ये ए देखो यहाँ पर इसका स्क्वायर करेंगे, ग्यारह के स्क्वायर एक सौ इक्कीस होता है और रूट एन के स्क्वायर एन ही रहेगा, यानी यहाँ पर आपका आएगा एक सौ इक्कीस एन आएगा बराबर। यहाँ पर ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला हमने पढ़ा होगा, A square plus B square plus two A B, यानी रूट एक सौ बारह के स्क्वायर करेंगे तो एक सौ बारह ही आपका आएगा, तीन सौ तैंतालीस करेंगे तो आपका यही रहेगा। अब प्लस का टू ए बी होता है, यानी टू इंटू इनको आपस में क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, तो यहाँ पर हमारा एक सौ बारह आएगा, है ना। रूट में दो बार आएगा ना, उसको एक ही बार रूट लगा के गुणा कर दो, ठीक है ना। यहाँ पर तीन सौ तैंतालीस आपका आएगा, इतना आपका आ गया। इसके बाद एक सौ इक्कीस एन आपका है, इन दोनों को जोड़ लीजिए, जोड़ने पे आपका आएगा चार सौ पचपन प्लस दो गुणते। अब देखिए इसको थोड़ा सॉल्व कर लीजिएगा, एक सौ बारह गुणे एक तीन तैंतालीस वर्गमूल निकाल लेंगे तो इसमें आपका आंसर आएगा एक सौ छियानवे। इसको सॉल्व कर लीजिए, एक सौ छियानवे आएगा। और इसके बाद एक सौ इक्कीस एन आपका है ही, चार सौ पचपन तो आपका है ही, इसमें दो सौ गुणा कर दीजिए, दो छः का बारह, दो नहीं अठारह एक उन्नीस, दो एक कम दो एक तीन, तीन सौ बानवे आएगा। फिर से इनको जोड़ लेंगे तो ये आपका आ जाएगा जोड़ने पे आठ सौ सैंतालीस। कितना आएगा, आठ सौ सैंतालीस। आपको एन निकालना है, आठ सौ सैंतालीस में से एक सौ इक्कीस से भाग कर दीजिएगा तो आपका जाएगा यह सात बार। कितनी बार, सात बार। तो इसमें जो आंसर आपका आएगा विकल्प नंबर सी, विकल्प नंबर सी यहाँ पर क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न बताइए।
देखिए बहुत ही आसान सवाल है, अगर आप एक बार समझ लेंगे तो फिर उम्मीद करिए कि सारे सवाल आपके सही हो जाएंगे। देखिए यहाँ पर आपके जो करणी लिखा हुआ है ना, यहाँ पर तीन लिखा हुआ है, तो करणी में हमेशा जितने भी करणी लिखा होगा दो तीन चार, उतने ही आपको नंबर को एक सेट बनाना है। तो जैसे तीन तीन के यहाँ पर सेट बनाएंगे, इसका मतलब दशमलव यहाँ पर हमारा छः डिजिट पे लगा हुआ है, यानी जो भी आंसर हमारा होगा वो तीन तीन के दो ही सेट बन पाएंगे, है ना, क्योंकि यहाँ पर करणी तीन है। तो मतलब जो भी आंसर आपका आएगा वो दशमलव दो अंक के ही डिजिट पे लगा होगा। और अगर आप थोड़ा भी कॉमन सेंस लगाएंगे, यहाँ पर देख रहे हैं चार डिजिट पे, यहाँ सिंगल डिजिट पे, यहाँ तीन डिजिट पे, तो आंसर आपको ऐसे ही लगा देना है बी नंबर। ये तो आपका डेसिमल वाला कॉन्सेप्ट हो गया। जितने भी डिजिट, अगर यहाँ पर छः डिजिट में था ना, तो इसको मतलब तीन तीन के सेट बनाएंगे, कितने सेट बनेंगे, दो ही बनेंगे ना। यहाँ पर अगर चार लिखा होता चार चार के सेट बनाते, तो फिर चार चार के वो नंबर पे दिया भी होता क्वेश्चन पे, है ना। जितना यहाँ पर करणी दिया होगा उसी के अकॉर्डिंग आपको दशमलव भी क्वेश्चन में जरूर देगा। और यहाँ पर वैसे भी 125 का अगर आप घनमूल निकालेंगे तो पाँच ही आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए आपसे पूछा गया है अंडर रूट पाँच प्लस रूट तीन का स्क्वायर माइनस, इस तरीके से पूछा गया है, सरल करने पर क्या होगा। देखिए इसमें आप फार्मूला लगा सकते हैं, इसको अगर पूरे को ए मान लें, इसको अगर आप बी मान लें, तो A square minus B square का फार्मूला हमने पढ़ा होगा A plus B A minus B. तो कहने का मतलब इनको एक बार ऐड कर दो और एक दूसरे ब्रैकेट में इन दोनों को माइनस कर दो। तो पहले हम ऐड कर लेते हैं, पाँच रूट पाँच है प्लस का रूट थ्री है, ये ए मान लेते हैं पूरा ए है, और ये दूसरा नंबर हम ऐड कर रहे हैं रूट पाँच माइनस रूट तीन, ये हमने कर लिया ए प्लस बी। और दूसरे ब्रैकेट में माइनस में हमने बताया आपको A plus B A minus B होता है। तो यहाँ पे आपका आएगा रूट पाँच प्लस का रूट थ्री, माइनस करेंगे, ठीक है ना। अब ये दो नंबर है तो ये तो माइनस में रहेगा, माइनस का रूट फाइव आएगा ये, लेकिन बीच में माइनस है तो फिर माइनस तो बाहर रहेगा ही, क्योंकि दो नंबर जब होंगे ना ऐसे लिखेंगे, ऐसे रूट पाँच माइनस रूट तीन ये होगा, ये पूरा बी है ना ये, तो इसका भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा हमें, A plus B A minus B होता है। तो यहाँ माइनस रूट फाइव अब प्लस का रूट तीन आएगा आपका, ये पीछे ध्यान रखिएगा साइन का। अब यहाँ पर रूट तीन से रूट तीन आपका कैंसिल होगा, यहाँ पर रूट फाइव रूट फाइव जोड़ेंगे तो टू रूट फाइव आएगा इन टू, ये ब्रैकेट लगा हुआ है ना, इंटू है इनके बीच में साइन, दो ब्रैकेट है इनके बीच में इंटू साइन लगा हुआ है। यहाँ पर ये कैंसिल हमारा होगा तो टू रूट थ्री आएगा। अब इसका इसका गुणा कर लेंगे, दो दूनी चार, तीन और पाँच करेंगे, अंडर रूट कितना आएगा पंद्रह, यानी चार अंडर रूट पंद्रह आएगा, विकल्प नंबर सी। देख रहे हैं ना कितने आसान सवाल हैं, काफ़ी आसान सवाल है, इस तरीके से आप लगा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए आपसे पूछा गया इनमें से कौन संख्या सबसे बड़ी है, तो ऐसे प्रश्नों को आपको बाई ऑप्शन से लगाना होगा, सारे ऑप्शन को चेक करना पड़ेगा कि कौन सा नंबर बड़ा आ रहा है। ये उनचास है ना, तो उनचास को हम क्या ले सकते हैं, सात की पावर दो ले सकते हैं, इसकी होल पावर तीन बटा दो है, दो से दो कटेगा, सात की पावर तीन हमारा तीन सौ तैंतालीस होता है।
ये आपका ऑलरेडी उनचास है, सेकेंड नंबर, ये उनचास है। इसको सॉल्व करेंगे, चौबीस सौ एक है कि पावर क्या है, सी नंबर है आपका। हाँ देखिए चौबीस सौ एक की पावर माइनस एक बटा चार लिखा है, ये माइनस एक बटा चार है इसकी पावर, ध्यान दीजिएगा। तो इसको हम देखिए चौबीस की, चौबीस सौ एक होता है हमारा, सात की पावर क्या होता है, सात की पावर चार होता है, इसकी पावर क्या है, माइनस एक बटा चार है, कैंसिल होगा। सात की पावर माइनस एक का मतलब एक बटा सात होता है, यानी ये वाला नंबर आपका एक बटा सात आएगा। कौन सा, ये वाला। अब इसकी बारी है तो तीन सौ तैंतालीस हमारा क्या होता है, सात की पावर तीन होता है ना ये, इसकी पावर भी माइनस एक बटा तीन है, इसकी पावर क्या है, माइनस का एक बटा तीन आपका है। तो ये सात की पावर अगर तीन को ऊपर ले जाएं तो ये हमारा सात की पावर माइनस तीन आएगा इंटू, है ना, सात की पावर माइनस तीन तो रहेगा ही, इंटू माइनस एक बटा तीन जो इसकी पावर ये भी रहेगा। तीन से तीन कट गया, माइनस माइनस की पावर मतलब प्लस में हो जाएगा, सात की पावर एक यानी सात आएगा। तो कहने का मतलब लास्ट वाला सॉल्व करेंगे सात आपका आएगा। अब इसमें आप चेक कर सकते हैं, देखो सात की पावर तीन ऊपर जाएगा ना तो सात की पावर माइनस तीन होगा, इसकी पावर क्या है, माइनस एक बटा तीन है, इससे गुणा भी तो कराएंगे ना, तो माइनस माइनस का गुणा क्या होता है, प्लस होता है। यानी आप देख रहे हैं ना कि इनमें सबसे बड़ी आपको नंबर कौन सा दिख रहा है, पहला ही विकल्प आपको दिख रहा है, यानी ये वाला आपका होगा। छः नंबर का यहाँ पर आंसर क्या होगा, उनचास की पावर जो तीन बटा दो दिया था यही आपका क्या होगा, सबसे बड़ा आपका होगा। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। देखिए सेवन नंबर बहुत आसान है। जब भी कभी इस तरीके के सवाल देखने को मिले आपको एग्जाम में तो कैसे लगाइएगा, देखिए बहुत ही आसान तरीका हम आपको बताने जा रहे हैं। इस तरीके से लगाएंगे तो आपका गलत भी नहीं होगा और बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। देखिए लगाना कैसे रहेगा आपको, लास्ट से शुरू करना है, लास्ट से, आखिरी से। ये एक चौवालीस लिखा है, इसका वर्गमूल लेंगे कितना आएगा, बारह आएगा। एक चौवालीस वर्गमूल बारह होता है। और चौवन में से बावन में से बारह जोड़ देंगे तो आपका चौंसठ आएगा। कितना आएगा, चौंसठ आएगा। फिर चौंसठ का फिर वर्गमूल लगाएंगे क्योंकि इसके ऊपर फिर साइन लगा हुआ है, तो यानी आठ आपका आएगा। चौंसठ का वर्गमूल कितना होता है, आठ होता है। अब दो सौ अड़तालीस में से आठ जोड़ देंगे तो कितना आएगा, दो छप्पन आएगा। दो छप्पन आएगा और दो छप्पन का वर्गमूल फिर से निकालेंगे तो ये किसका होता है, ये आपका सोलह का होता है। तो आंसर आपका यहाँ पर बी नंबर होगा। हाँ बिल्कुल सही जवाब दिया गया, यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर दिया गया है। यहाँ पर देखिए आपको बताना है आठ नंबर सवाल जो है ना, यहाँ पर अंडर रूट बहत्तर प्लस अंडर रूट बहत्तर प्लस इस तरीके से आपका सतत करने वाले सवाल हैं। इस तरीके से यहाँ पर बारह बारह लिखा हुआ है, तो पूछा गया डिवाइड कराना है। देखो ये सवाल जो आपको देखने में भले ही बड़ा लग रहा है, अगर जिसने पहली बार अगर मान लो लगा रहे हैं तो उन्हें हो सकता है ये दिक्कत करे, लेकिन हम आपको एक आसान तरीका बता रहे हैं, बहुत ही सिंपल तरीका है। आप इस सवाल को ये सोचिए कि ये सवाल इतना केवल है। तो जब भी हमने बताया कि जब बात कुछ ऐसे नंबर लिखे होते हैं ठीक है ना, अनंत तक सीरीज जा रही होती है, रूट के अंदर लिखे रहते हैं। तो सबसे पहले आपको इसके गुणनखंड करना है, ऐसे दो गुणनखंड करना है जिनमें अंतर हमेशा एक डिजिट का होना चाहिए, अंतर हमेशा एक डिजिट का होना चाहिए। तो हमने आपसे कहा बहत्तर कर लीजिए, तो बहत्तर को आपने कहा हम नौ और आठ लिख सकते हैं। लिखने को तो और भी लिख सकते हैं, बारह गुणे छः, बारह छंग बहत्तर, चौबीस तिरका बहत्तर, है ना। हमने आपसे क्या बोला, हमें सिर्फ ऐसे ही दो नंबर लेना है, है ना, कि उनमें अंतर हमेशा एक का आना चाहिए। इसमें एक अंतर आपका है, और जिसमें पॉजिटिव अगर है ना, प्लस लगा है, तो जो बड़ा नंबर होगा वही इसका आंसर होगा। यहाँ सीरीज प्लस की है तो बड़ा नौ, नौ होगा, यहाँ माइनस लगा होता बहत्तर माइनस बहत्तर, तो फिर इस केस में आंसर आपका आठ होता है। वैसे भी आप जानते हैं प्लस बड़ा होता है, माइनस छोटा होता है, तो दो नंबर आएंगे आपके गुणनखंड में, अंतर हमेशा एक का जब होगा ना तो एक बड़ा होगा एक छोटा होगा। माइनस वाली सीरीज होगी छोटा वाला लेना है, प्लस की है तो बड़ा वाला लेना है। अब इसमें आप कहेंगे नौ ले लिया हमने, और इसमें कहेंगे इसको करेंगे तो चार ना, अब इसमें छोटा वाला लेंगे, यानी यहाँ पर तीन लेंगे और इसमें डिवाइड के बीच में साइन है, डिवाइड कर देंगे, आंसर आपका तीन आएगा। बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए आपको बताना है राइट आंसर क्या होगा। देखिए अभी इस टाइप के एक सवाल अभी हमने करवाया था जस्ट, है ना, उसी टाइप का ये भी सवाल है। नौ नंबर का देखिए जवाब देना है, कमेंट करिए क्या होगा। तो सबसे पहले हम लास्ट से शुरुआत करेंगे, ये आपका वर्गमूल निकालेंगे तो किस कितने का होता है ये, ये आपका पंद्रह का होता है। इसमें पंद्रह जोड़ देंगे एक सौ उनहत्तर आएगा, यानी फिर तेरह का होगा, फिर तेरह इसमें जोड़ देंगे यानी पंद्रह हज़ार छः सौ पच्चीस होगा। फाइनल आपको पंद्रह हज़ार छः सौ पच्चीस का वर्गमूल निकालना है, तो ये आपका एक सौ पच्चीस आता है, ठीक है ना। इसका एक आंसर आएगा एक सौ पच्चीस, विकल्प आपका बी नंबर सही होगा। दस नंबर बताइए क्या होगा। रूट टू रूट टू अभी हमने देखा बताया था यह सीरीज अनंत तक होनी चाहिए, अनंत तक जाएगी तभी इसका आंसर आएगा। मान लो अनंत तक सीरीज नहीं होती तो उसका आंसर दूसरा होता है, ठीक है ना, उसको लगाने का दूसरा तरीका होता है, वो भी हम आपको बता दे रहे हैं अभी इसी सवाल में। पहले इसको देखो क्या आएगा, यहाँ पर दो दो लिखा है ना, तो दो को हम तोड़ेंगे, दो को तोड़ेंगे तो दो और एक ही में टूटेगा। यहाँ पर पॉजिटिव सीरीज है तो दो ले लेंगे, आंसर आपका दो हो गया। अगर मान लो ये सवाल में सीरीज अनंत तक ना होता, इतना ही होता है, तो फिर कैसे लगाते हैं देखो, यहाँ पर दो तो लिखना पड़ेगा आपको, और यहाँ पर बेस देखिए कितने, एक दो तीन अंडर रूट है ना, तो फिर कितना आपका आएगा, दो की पावर तीन कितना होता है, आठ होता है ना, आठ होता है, उससे एक कम लिखना है और सात बटे आठ लिखना पड़ेगा आपको, है ना, ऐसे लिखना पड़ेगा। वो सवाल दूसरे टाइप के होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ग्यारह नंबर का देखिए जवाब देना है। यदि x बराबर root two plus one root two minus one और y बराबर इतना दिया गया है, तो यहाँ पर आपको बताना है x square plus y square का मान क्या होगा। चलिए यहाँ पर देखिए आपको बताना है राइट आंसर यहाँ पर क्या आएगा। देखिए बहुत ही सिंपल सवाल है, यहाँ पर इन्होंने बोला एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, है ना, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर का मान आपको बताना क्या होगा।
चलिए कोई बात नहीं, पहले इसको स्क्वायर कर लेते हैं। इसका जब स्क्वायर करेंगे तो रूट टू प्लस वन तो रहेगा ही, है ना, रूट टू प्लस वन तो रहेगा ही, इसको हम कर ले रहे हैं। हम्म हम्म देखिए एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर आपसे पूछ रहा है, इसका स्क्वायर कर लीजिए, इसका स्क्वायर कर दीजिए और दोनों को जोड़ लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। दोनों को जोड़ लेंगे तो आपका आंसर क्या होगा, आ जाएगा। कई तरीके लगाने के, एक तरीका आपके पास और है जो अभी इसको हम बता रहे हैं, ये तो आप लगा ही सकते हैं। एक और तरीका आपके पास है, आप क्या करिए, एक्स इंटू वाई निकालिए। एक्स इंटू वाई निकालेंगे तो इन दोनों को क्या करना है, हमें आपस में गुणा करना है। जब गुणा करेंगे तो ये इससे कैंसिल हो जाएगा ना, तो एक्स वाई हमारा वन आ गया, एक्स वाई वन आ गया। अब हमने आपसे कहा इन दोनों को जोड़ लो, जब आप जोड़ेंगे तो क्या आएगा, जोड़ेंगे ना, प्लस लेंगे, एलसीएम लेके जोड़ेंगे तो यहाँ पर आपका कितना आएगा, जोड़ लीजिए इसको। जब आप जोड़ेंगे तो आपका कितना आएगा, ये देखिए यहाँ पर एलसीएम तो आपका ये आएगा, नीचे तो रहेगा आपका कितना, रूट टू के स्क्वायर टू और माइनस, यानी नीचे तो आपका एलसीएम कितना आएगा आपका, यहाँ पर कुछ भी नहीं आएगा, दो माइनस एक यानी एक ही आएगा, है ना। ऊपर हमारा कितना आएगा, रूट टू प्लस वन का होल स्क्वायर करेंगे तो दो प्लस वन अब प्लस कितना आएगा, टू रूट टू आएगा, टू रूट टू आएगा। रूट टू प्लस वन का होल स्क्वायर खोलेंगे ना, और यहाँ पर आपको कितना आएगा, प्लस इसका करेंगे तो टू प्लस वन इसका भी आएगा और माइनस का टू रूट टू आएगा, ये आएगा दोस्तों। ये आपका कैंसिल होगा, दो एक तीन, दो एक तीन यानी छः आएगा, यानी एक्स प्लस वाई बराबर आपका छः आएगा। इसको आप कर लीजिएगा साल में, ये आएगा। अब इससे सीधे आप फार्मूला लगा सकते हैं, एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर का फार्मूला क्या होता है, X square plus Y square plus का टू एक्स वाई होता है। इससे लगा सकते हैं, ये हमको वैल्यू निकालना है। एक्स वाई हमको पता है छः, तो छः के स्क्वायर क्या होता है, छत्तीस आएगा बराबर, है ना। इसको माइनस यहाँ पर देखिए टू एक्स वाई है तो यहाँ पर कितना आएगा, यहाँ पर टू एक्स वाई है ना, तो यहाँ पर एक्स वाई की वैल्यू वन है तो दो एक कम दो, ये, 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 यानी इधर आएगा माइनस कर देंगे, दो माइनस कर देंगे तो कितना आएगा चौंतीस। तो इस तरीके से भी लगा सकते हैं, आंसर आपका चौंतीस होगा। कई तरीके हैं लगाने के, है ना। ग्यारह नंबर का डी नंबर होगा। देखिए समझ में आया कि नहीं आया कमेंट कर दीजिए, अगर समझ में नहीं आया होगा तो दोबारा बता देंगे, है ना। ग्यारह नंबर का चौंतीस आंसर होगा। अट्ठाईस नंबर का कहाँ, अट्ठाईस नंबर सवाल कहाँ बता रहे हैं, अट्ठाईस नहीं होगा इसका, अट्ठाईस नंबर तो नहीं है, ग्यारह नंबर सवाल है आपका ये। तो यहाँ पर देख लीजिए आंसर सभी का आ गया ना, कंफर्म हो गया। देखिए सबसे पहले आप इन दोनों गुणा कर लेंगे तो वन ही आएगा एक्स वाई का आपस में, और एक्स वाई दोनों को जोड़ देंगे। ऐसा हमने क्यों किया, क्योंकि हमें पता है एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर में एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर आता है, इसमें साथ में एक्स वाई भी आएगा, तो हमें एक्स वाई और एक्स प्लस वाई दोनों चाहिए होगा इस फार्मूले में लगाने के लिए, इसीलिए हमने ऐसा किया। और इस तरीके से करेंगे तो आपका और जल्दी लग जाएगा। आगे बढ़ते हैं। तो ये सीरीज हमारी छः छः दी गई है ना, अभी बताया था, छः के दो नंबर में ब्रेक करेंगे, तीन गुणे दो छः होता है, प्लस है ना तो प्लस वाला नंबर लेंगे, बड़ा वाला। आंसर यहाँ पे बारह नंबर का आपका क्या होगा, तीन आंसर आपका हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर आंसर आपका तीन भी होगा, माइनस के इसमें दो भी होगा। तो यहाँ पर आंसर में विकल्प जो दिया गया है आपका दोनों दे रखा है, तो ध्यान दीजिएगा, ऐसी गलती एग्जाम में मत करिएगा, फिर आपको दोनों आंसर लगाना है। अगर तीन और माइनस दो दोनों आंसर अगर दे देगा तो फिर आपको यही वाला आपको क्वेश्चन पे क्या करना है, लगा के आना है, ठीक है ना। अगर ये दोनों आंसर देगा तो फिर आपको ऐसे लगा के आना है, ये भी विशेष ध्यान रखिएगा। अगर ये ना दिया होता मान लो तो फिर आंसर आपका तीन वाला होता है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये भी ध्यान रखिएगा, कभी कभी दो ऑप्शन दे देते हैं प्लस माइनस का। चलो यहाँ पर बात करते हैं, अगला सवाल है, यदि दो की पावर एक्स पाँच की पावर एक्स में इकाई का अंक बोला है पाँच होता है तो एक्स का मान कितना होगा। देखो इकाई का अंक आप समझ रहे हैं ना, पहले तो इसको गुणा करिए, सॉल्व करेंगे, दस की पावर एक्स आएगा। अब आप ही बताइए इसमें दस की पावर एक्स में इकाई का अंक कहीं पाँच आ सकता है, नहीं आ सकता है। दस की पावर एक्स का मान पूछ रहा है तो कभी भी नहीं आएगा, क्योंकि देखिए एक दो जीरो इकाई का अंक कह रहा है पाँच, इकाई का अंक पाँच आ ही नहीं सकता है, तो इसलिए एक्स का मान नहीं होगा। जब इकाई का अंक पाँच बोला है ना कि इसके इकाई का अंक पाँच होता है, हमें पता है दस की पावर एक्स है, है ना, दस की पावर मान लो एक्स दो रखेंगे तीन चार, तो हमेशा एक हज़ार दो हज़ार यानी लास्ट में हमेशा जीरो ही आएगा, पाँच तो हो ही नहीं सकता, इम्पॉसिबल है। तो एक्स का कोई मान नहीं होगा, आंसर आपका यहाँ पर डी नंबर होगा। चलिए अगला प्रश्न बताइए। यहाँ पर देखिए पूछा गया यदि रूट टू बराबर one point four one four two हो तो seven plus three plus root two का मान क्या होगा। देखिए ऐसे प्रश्नों को कैसे लगाते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है, इसका रेशनलाइज करना है, परिमेयकरण जिसे आप कहते हैं। तो सबसे पहले हम परिमेयकरण करेंगे, तो जो आपके लिखा हुआ है ना सेवन प्लस सेवन अपान क्या है, थ्री प्लस रूट टू है। इसको रेशनलाइज कैसे करते हैं, जो नीचे वाला नंबर होता है ना, इसी का अपोजिट साइन, यानी थ्री माइनस रूट टू से ऊपर नीचे क्या कर देते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं। जब करेंगे तो ऊपर कितना आएगा, इसको गुणा दोनों में होगा, है ना। इसका जब गुणा करेंगे या तो आप ऐसा करिए, कॉमन ले लीजिए सात, ऐसे लिख लीजिए, अभी यह करेंगे, और नीचे कितना हमारा आएगा, ये देखो ए प्लस बी और ए माइनस बी गुणा करेंगे ना तो A square minus B square होता है, तो तीन के स्क्वायर नौ, रूट टू के स्क्वायर टू, नौ में दो घटाएंगे सात, सात से सात कट गया, यानी ये हमारा दोस्तों तीन माइनस रूट टू आया है। और रूट टू क्वेश्चन में वैल्यू दिया गया one point four one four है, तो तीन में से आपको one point four one four one four two क्या करना है, माइनस कर लेंगे। इसको माइनस कर लेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा one point five eight eight eight, ठीक है ना। आंसर आपका ए नंबर यहाँ पे सही होगा। चौदह नंबर का सभी लोग चेक कर लीजिए, आंसर सभी के यही आ रहा है। हाँ, चौदह नंबर का देख लीजिए, आंसर सभी का आ रहा है, चलिए आ रहा होगा। संख्या जो चैप्टर हम करवाने जा रहे हैं, पूर्ण संख्या क्या होता है, होल नंबर। जो संख्या जीरो से स्टार्ट होती है उसे हम पूर्ण संख्या कहते हैं। जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, इस तरीके से आपका चलता रहता है, ठीक है ना। ये हमारे हमेशा याद रखिए, ये, ये कभी ख़त्म नहीं होंगे, चलते ही रहेंगे। और जो प्राकृतिक संख्याएं होती हैं वो एक से स्टार्ट होती हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, इस तरीके से आपके प्राकृतिक संख्या होती हैं। अगर प्राकृतिक संख्याओं के आगे अगर जीरो लगा देते हैं तो हमारा पूर्ण संख्या हो जाता है होल नंबर। उसी संबंधित प्रश्नों को यहाँ पर लेकर आए हुए हैं। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर पहला आपसे पूछा गया है, चार अंकों वाला सबसे छोटा नंबर जो सात से विभाजित हो सके। देखिए चार डिजिट बोला है और सबसे छोटा नंबर, तो आपके दिमाग में जाना चाहिए कि सबसे छोटा नंबर चार डिजिट का होता कौन सा है। तो आप कहेंगे चार डिजिट का सबसे छोटा नंबर आपका होता है, चार अंकों की छोटी छोटी संख्या आपने पढ़ा होगा, तो एक बनाने के बाद तीन जीरो बढ़ा देंगे। अगर चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या कहते हैं तो नौ नौ लिखते हैं चार बार, ये आप जानते ही होंगे, बेसिक चीज़ें हैं। तो चार अंकों का सबसे छोटा नंबर तो हमें पता है एक हज़ार है, क्या ये सात से कटेगा? नहीं कटेगा। अब हम ऐसा करते हैं कि इसमें सात से क्या करते हैं, डिवाइड कराते हैं। जब हम सात से डिवाइड कराएंगे, कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, इस तरीके से कर लेते हैं। सात एक कम सात आएगा, यहाँ पर तीन आएगा, सात चौको अट्ठाईस आएगा, फिर दो आएगा, जीरो आएगा, सात दूनी चौदह आएगा, है ना। यहाँ पर आपका छः रिमाइंडर, यानी दोस्तों यहाँ पर छः रिमाइंडर आया है। अगर यहाँ पर सात रिमाइंडर अगर आया होता तो हम ये कह सकते थे कि सात से सात हमारा कट जाएगा, लेकिन यहाँ पर छः है, एक कम पड़ रहा है। इसका मतलब यहाँ पर हमें एक हज़ार जो एक लिखा हुआ है, यहाँ पर नंबर हमारा कितना होना चाहिए, एक हज़ार में से एक जोड़ दीजिए, एक हज़ार में से क्या करिए, एक जोड़ दीजिए, ठीक है ना। जैसे ही आप एक जोड़ देंगे ना तो फिर पूरा पूरा कट जाएगा, यहाँ पर इक्कीस हो जाएगा, सात तरीका इक्कीस। तो कहने का मतलब जो भी रिमाइंडर आपका आया हुआ है ठीक है ना, छोटी छोटी संख्या पूछा गया है। आपको करना क्या है, ये जो सात है और ये जो रिमाइंडर, इनका अंतर ले लिया करिए। इनका अंतर लेंगे, सात और छः का अंतर एक आएगा ना, यही एक इसमें जोड़ देंगे तो वो संख्या हमेशा हमेशा सात से कटेगी, याद रखिएगा, जिससे भाग दे रहे हैं। तो सीधे आपको क्या करना था, एक हज़ार आया, इसमें एक जोड़ दीजिएगा तो एक हज़ार एक यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होगा सी नंबर। हाँ बिल्कुल सही जवाब दिया गया है, राइट आंसर हमारे बीच आ चुका है। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट प्रश्न हमसे पूछा गया है, तीन और दो सौ के बीच सात के द्वारा विभाज्य कितनी प्राकृतिक संख्याएँ होंगी। प्राकृतिक संख्याएँ जानते ही हैं, जो संख्याएँ एक शुरू होती है, काउंटिंग नंबर को ही हम प्राकृतिक संख्या कहते हैं, नेचुरल नंबर कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए तीन से लेकर दो सौ के बीच, अब स्टार्टिंग पॉइंट आपका तीन सौ है, यहाँ पर दो सौ है, इनके बीच में ऐसी कितनी संख्याएँ हैं, इनके बीच में ऐसी कितनी संख्याएँ हैं जो सात से कटे। तो पहले हम देखेंगे स्टार्टिंग में हमारे पास नंबर कौन सा है जो सात से कटता है, ठीक है ना। प्राकृतिक इन्होंने बोली दिया है, कोई इसमें इशू है नहीं। तो सबसे पहले हम देखेंगे तो यहाँ पर जो भी संख्या सात से कटेंगी वो कहीं ना कहीं सात का मल्टीपल पे होंगी, सात का मल्टीपल, यानी पहली संख्या तो हमें पता है कि सात होगी, फिर चौदह होगा, इस तरीके से आपके सात सात के अंतर पे चलेगा, है ना। अब यहाँ पर हम ये चेक कर ले रहे हैं कि लास्ट में नंबर हमारा क्या आएगा। तो देखिए यहाँ पर सात से भाग दीजिए, कितना आएगा, सात दूनी चौदह, छः सात आठ छप्पन, चार आएगा ना। तो इसका मतलब चार इसमें घटा लीजिए क्योंकि दो सौ नहीं कट पाएगा। तो यहाँ पर एक सौ छियानवे, यानी एक सौ छियानवे जो हमारा एक ऐसा नंबर है जो कि सात से कटेगा। तो कुल मिला के हमें ये पता चल गया कि तीन और दो सौ के बीच में पहला नंबर जो हमारा है वो सात है, जो स-, जो मतलब सात से कटेगा, और लास्ट में हमारा दो सौ से पहले आता है एक सौ छियानवे, क्योंकि दो सौ हमारा सात से तो नहीं कटेगा, इससे जो पहले नंबर आपका आता है एक सौ छियानवे, यही केवल कटेगा। सत्तानवे अट्ठानवे निन्यानवे कोई भी नंबर आपका सात से नहीं कटेगा। यानी ये जो नंबर आपका मिला ये प्रथम पद है, इसको ए मान लीजिए, और ये जो अंतिम पद है एल, ये अंतिम पद है। हमने एन निकालने का फार्मूला बताया है आपको, अंतिम में से प्रथम पद को माइनस करिए, यानी फार्मूला बेस लिख दे रहे हैं एल माइनस ए, और डिफरेंस समझ ही रहे हैं, जिस नंबर से ग-, बोलेगा विभाजित करते हैं, साथ साथ के डिफरेंस पे ही नंबर होंगे हमारे, और लास्ट में एक आपको जोड़ देना है। तो कहने का मतलब फार्मूला अगर नहीं याद कर पाते हैं तो आप ऐसे समझिए, जो भी लास्ट नंबर होगा उसमें से आपको प्रथम नंबर जो स्टार्टिंग का था उसको माइनस करेंगे। एक सौ छियानवे में से आपको सात माइनस करना है तो कितना आएगा, सोलह में सात गया नौ, यानी आपका एक सौ नवासी आ जाएगा। एक सौ नवासी में दोस्तों डिफरेंस यहाँ पर सात सात का, सात से भाग देंगे तो सात दूनी चौदह, और यहाँ पर आएगा चार, सात सत्ते कितना होता है उनचास, सत्ताईस आपका आएगा। लेकिन हमने बोला ना एक अभी आपको जोड़ना है, तो सत्ताईस में एक जोड़ देंगे तो आंसर हमारा यहाँ पर क्या होगा, अट्ठाईस आपका हो जाएगा। एक जोड़ना भी है क्योंकि फार्मूला जो होता है एन बराबर L minus A upon D अब प्लस का वन, ये भी ध्यान रखिएगा लास्ट में एक आपको जोड़ना भी है। अंतिम प्लस प्रारंभिक नंबर जो है उनका अंत-, अंतर लीजिए, डिफरेंस से भाग करिए, और ये भी ध्यान रखना है कि लास्ट में उसमें से आपको एक जोड़ना भी है। उम्मीद है क्लियर हो गया होगा। आगे हम बढ़ते हैं।
ये जो सवाल है, हमने इस टाइप के सवाल कई बार आपको एग्जाम में करवाया है, मतलब कई वीडियो में कराया है। लिखा हुआ है किसी संख्या को अगर बावन से भाग देते हैं तो चवालीस शेष बचता है, यदि उसी संख्या को तेरह से भाग देते हैं तो कितना शेष बचेगा। तो पहला वाला आपको शेषफल जो दिया है ना, इसी को मान लीजिए संख्या, इसी को आपको ये मान के चलना ये आपकी संख्या है, क्योंकि प्रश्न में बोला गया है ना यदि उसी संख्या को, संख्या हमको नहीं पता है, तो हम जो पहला वाला जो शेषफल दिया है उसी को मान के चलते हैं, ये संख्या दी गई है। अब इसी संख्या को अगर हम मान ले मान के चलते हैं चवालीस है, हम आपसे कहें तेरह का भाग चवालीस में दीजिए तो आप देंगे तेरह त्रिका उनतालीस होता है, चौदह में नौ घटाएंगे तो कितना आएगा पाँच। सिंपल सी बात है, पाँच हमारा आया रिमाइंडर शेषफल, यही हमारा आंसर होगा। बिल्कुल सही जवाब दिया गया है, बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न बताइए। यहाँ पर देखिए पूछा गया तीन अंकों की ऐसी कितनी संख्याएं हैं जो सत्रह से विभाज्य है, यानी अंतर सत्रह सत्रह के ही डिफरेंस में नंबर होंगे, सत्रह चौंतीस इस तरीके से आप कह सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक शर्त इन्होंने लगा रखा है, तीन अंकों की कितनी संख्या है, यानी हमें सत्रह से स्टार्ट नहीं करना, तीन अंकों पे पहले पहुंचना है। अब हम अगर आपसे कहें तीन अंकों में संख्या हमारी तो सौ से स्टार्ट होती है और लास्ट में हमारा ट्रिपल नाइन आएगा। तीन डिजिट के जो नंबर आपके होते हैं, ठीक है ना, वो नंबर हमारे हंड्रेड से स्टार्ट होते हैं और ट्रिपल नाइन पे ख़त्म हो जाते हैं। इनके बीच में, इनके बीच में जो नंबर है ना, उनकी हमसे बात हो रही है। इनके बीच में नंबर कौन-कौन से हैं। अब आप ये देखिए कि सात से सत्रह से नंबर जो है क्या सौ कटेगा नहीं कटेगा, एक सौ एक कटेगा नहीं कटेगा, ऐसे ही नंबर आपको पता करना है। एक सौ दो सत्रह छक्का एक सौ दो होता है ना, तो इसका मतलब हमको पहला नंबर तो पता चल गया, स्टार्टिंग नंबर पता चल गया। यहाँ पर भी एन निकालना है जो अभी का कॉन्सेप्ट बताया था। अब यहाँ पर लास्ट नंबर आपको देखना है कि ऐसा कौन सा नंबर है जो सत्रह से आपके कटेगा। नौ सौ निन्यानवे से पहले कोई भी नंबर आपका हो सकता है। तो नौ सौ निन्यानवे देखिए आपका तो नहीं होगा, नौ सौ नौ सौ कितना आएगा, सत्रह, यहाँ पर आपको नौ सौ छियासी आएगा। अंतिम नंबर आपका नौ छियासी आएगा, चेक कर लीजिएगा। अंतिम नंबर आपका नौ सौ छियासी आएगा, ठीक है ना। अंतिम नंबर कितना आएगा, नौ छियासी। अब देखो ये, अब इन्हीं दो नंबर पे आपको फोकस करना है बस। आपको अगर स्टार्टिंग नंबर पता चल जाए और जहां तक पूछेगा अगर अंतिम नंबर पता चल जाए तो आप एन आसानी से निकाल सकते हैं। अभी हमने बताया नौ सौ छियासी में से एक सौ दो घटाइए, कितना आएगा, छः में दो गया चार, यहाँ आठ आएगा, नौ में एक गया आठ, आठ सौ चौरासी आएगा। अब यहाँ पर आपको सत्रह से भाग देना है। जब सत्रह से यहाँ पर भाग देंगे तो कितना आपका आएगा, आपका आएगा बावन आएगा। कितना आएगा, बावन। इसके बाद एक अभी जोड़ना भी हमने बताया था फार्मूले में, फार्मूला भी इसके पहले वाले क्लास में अभी वीडियो अभी क्वेश्चन में कराया था, L minus A upon D plus one, तो यहाँ पर तिरपन आना चाहिए। सभी लोग चेक कर लीजिए, तिरपन आंसर आ रहा है। हाँ बिल्कुल सही आंसर आ रहा है, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। चलिए बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न बताइए।
एक और देखिए प्रश्न है हमारे सामने, ये सब कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछे गए हैं, सब यूपी ट्रिपल एस सी ही बेस्ड हम क्वेश्चन लेकर आए हुए हैं, प्रीवियस ईयर हैं आपके। नौ एवं तिरसठ के बीच ऐसी कितनी संख्या है जो नौ से पूर्णतया भाज्य है परंतु तीन से भाज्य नहीं है। अब ध्यान दीजिएगा कि जो भी संख्या नौ से अगर कह रहा है पूर्णतया भाज्य है वो तीन से नहीं होगी। देखो ये संख्या जो आपका आंसर होगा कोई भी संख्या नहीं होगी ऐसी। पूछो क्यों? क्योंकि देखिए नौ की जो भी संख्या नौ से अगर कटेगी, जो भी संख्या नौ से कटेगी वो हंड्रेड परसेंट है ना, वो हंड्रेड परसेंट आपकी तीन से कटेगी, हंड्रेड परसेंट तीन से, ठीक है ना, हंड्रेड परसेंट क्या है तीन से कटेगी। क्योंकि देखिए नौ का जब हम फैक्टर लिखते हैं, नौ का फैक्टर क्या होता है, एक होता है, तीन होता है, नौ होता है, ये नौ के फैक्टर हैं और नौ के फैक्टर में ही हमारा तीन आ जाता है। इसका मतलब जब फैक्टर में ही उसका फैक्टर आएगा तो वो तो हंड्रेड परसेंट कटेगा। हाँ ये चीज़ है, अगर यहाँ लिख दिया होता कि जो संख्या तीन से कटती है, तीन से पूर्णतया विभाज्य है परंतु नौ से भाज्य नहीं है, तो वो एक अलग बात है, क्योंकि बहुत सारी संख्याएं ऐसी हैं जो नौ से कटेंगी, है ना, लेकिन जरूरी नहीं है जो तीन से कट रही है वो नौ से ही कटें, लेकिन जो संख्या नौ से कटेगी वो हंड्रेड परसेंट तीन से कटेगी। लेकिन जो भी संख्याएं आपकी तीन से कटती हैं वो जरूरी नहीं है कि नौ से ही कटे। अब एग्जाम्पल इक्कीस हमारा नौ से तीन से कटता है, इक्कीस हमारा तीन से कटता है, लेकिन क्या इक्कीस नौ से कटेगा? नहीं कटेगा, ये जरूरी नहीं है। तो इस चीज़ को विशेष ध्यान रखिएगा, जब भी कोई बड़ा नंबर देगा तो छोटा वाला जरूर होगा, लेकिन छोटा देगा तो बड़ा वाला जरूरी नहीं है, ये चीज़ याद रखिएगा। आंसर आपका यहाँ पर कोई भी मतलब पहला ही ऑप्शन होगा जीरो, कोई भी संख्या ऐसी होगी ही नहीं। हाँ बिल्कुल सही है। यहाँ पर देखिए आपको बताना है, एक संख्या को तीन सौ इक्यानवे से भाग देने पर अट्ठावन शेष बचता है, उसी संख्या को अगर सत्रह से भाग देंगे तो शेष क्या होगा। देखिए हमने बताया था जब भी किसी संख्या से भाग देने पर शेष कहे फिर उसी संख्या उसी संख्या लगा दे तो समझ जाओगी जो पहला वाला जो शेषफल है ना वही हमारी संख्या है। अब इसी को आपको सत्रह से भाग देना है, भाग दे दीजिए, सत्रह दूनी चौंतीस, सत्रह त्रिका इक्यावन होता है, आठ में एक गया सात, देख रहे हैं ना, मतलब सेकंडों में आप सवाल लगा सकते हैं। यहाँ पर डी नंबर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, हाँ यहाँ पर देखिए आपको बताना है सौ के बराबर या उससे कम, सौ के बराबर या उससे कम उन सभी प्राकृतिक संख्याओं का योग क्या होगा जो तीन के गुणज हैं। सौ के बराबर हो या सौ से कम ही होना चाहिए। और तीन के गुणज का मतलब होता है मल्टीपल, गुणज का मतलब होता है मल्टीपल, तो तीन के मल्टीपल पे नंबर हमारे कौन कौन से होंगे, तीन होगा, छः होगा, है ना, ये चलता रहेगा चलता रहेगा और लास्ट में हमारा निन्यानवे आएगा। पूछा गया है योग, पूछा गया है योग निकालने का फार्मूला आपने पढ़ा ही होगा, एस एन बराबर क्या होता है, N by two A plus L होता है।
ये आपने फार्मूला पढ़ा होगा। लेकिन सबसे पहले हमें एन पता होना चाहिए। एन निकालने का हमने आपको तरीका बताया है। निन्यानवे में से पहले तीन घटाइए तो आपका आएगा तिरानवे आएगा या छियानवे आएगा। निन्यानवे में से तीन घटाएंगे छियानवे आएगा। छियानवे में आपको तीन से भाग भी देना है डिफरेंस से, तो तीन तरीका नौ, तीन दूनी छः, एक जोड़ना भी तो है, यानी एक जोड़ेंगे तैंतीस आएगा। अगर इस प्रश्न में केवल एन पूछ लिया होता संख्या तो हम बोल देते तैंतीस हमारी है, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर योग पूछा है तो कोई दिक्कत नहीं, एन हमको पता चल गया, फार्मूले में रख लीजिए तैंतीस बटे दो। पहला पद आपका कितना है, तीन है, और अंतिम पद कितना है, एल छियानवे, अंतिम कितना था, निन्यानवे था। निन्यानवे और तीन जोड़ेंगे तो कितना आएगा, एक सौ दो आएगा, है ना, एक सौ दो आएगा। गुणा कर लीजिए, दो पंचे दस, दो एक कम दो, यानी तैंतीस गुणे आपको करना है इक्यावन, तैंतीस गुणे इक्यावन कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, है ना। गुणा कर लीजिए, पाँच त्रिका पंद्रह, पाँच त्रिका पंद्रह, एक सोलह, तीन पाँच तीन आठ, सोलह सौ तिरासी इसका आंसर होगा। सोलह सौ तिरासी इस प्रश्न का आंसर होगा। वैसे भी लास्ट में देखिए डिजिट आपका इकाई अंक तीन एक कम तीन ही आता और ऑप्शन में तीन ही था, पूरा गुणा करने की जरूरत भी नहीं थी, आप सिर्फ ऐसे ही पता कर सकते थे, ऑप्शन नंबर ए होगा। हाँ बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन संख्या अभाज्य संख्या नहीं है? अभाज्य संख्या जानते हैं ना क्या होता है, ऐसी संख्या जिसके केवल दो ही फैक्टर होते हैं, ओनली टू फैक्टर, केवल दो ही फैक्टर होते हैं, वो हमारा अभाज्य संख्या होता है। जैसे दो अभाज्य संख्या है, एक सम अभाज्य संख्या कह सकते हैं, इकलौती दुनिया में एक ही सम अभाज्य संख्या वो दो है। इसके फैक्टर करेंगे तो एक और दो आएगा, तीन के फैक्टर करेंगे एक तीन आएगा, चार करेंगे तो एक दो चार। जब दो से ज़्यादा फैक्टर होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम भाज्य संख्या कहते हैं। इसे हम बोलेंगे भाज्य, इसे कंपोजिट नंबर इंग्लिश में कहते हैं और इसको प्राइम नंबर कहते हैं, अभाज्य संख्या को प्राइम नंबर, और रूढ़ संख्या भी कहते हैं। ये भी याद रखिएगा, रूढ़ संख्या, रूढ़ संख्या से कई नाम है, रूढ़ संख्या, प्राइम नंबर, अभाज्य संख्या, कई सारे नाम हैं। तो जिसके केवल दो ही फैक्टर होते हैं, यह संख्या जो केवल एक के अलावा स्वयं से ही कटती है वो भी अभाज्य संख्या की परिभाषा ही होती है। दो दो परिभाषा है, कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, ये तो हमारा कट रहा है ना, तीन से कट रहा है, सत्रह से कट रहा है, और किससे किससे हम आपको बताएं, और एक से भी कटेगा। तो ये हमारा आपका कैसा है, भाज्य संख्या, अभाज्य नहीं है, भाज्य है। तो याद रखिएगा, जिस संख्या के दो से अधिक गुणनखंड होते हैं उसे हम भाज्य संख्या कहते हैं, और जिस संख्या के केवल दो ही गुणनखंड होते हैं उसे हम भाज अभाज्य संख्या कहते हैं, ठीक है। अभाज्य संख्या को रूढ़ संख्या भी कहते हैं, ये भी आपको याद रखना है। एक से लेकर सौ तक में कितनी अभाज्य संख्याएं होती हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। एक से लेकर सौ तक के बीच में कितनी अभाज्य संख्या होती हैं और एक से लेकर सौ तक के बीच में कितनी ट्विन प्राइम नंबर होते हैं, यानी जुड़वा अभाज्य संख्या होते हैं। ये दोनों प्रश्न एग्जाम में पूछे गए हैं। एक से लेकर सौ तक के बीच में जुड़वा अभाज्य संख्याएं कितनी होती हैं और एक से लेकर सौ तक के बीच में अभाज्य संख्याएं कितनी होती हैं, दोनों प्रश्नों का आंसर आप कमेंट में करिए। यहाँ पर देखिए नौ नंबर पे हम बात करने वाले हैं।
नौ नंबर का आंसर क्या होगा? जुड़वा अभाज्य संख्या ट्विन प्राइम भी बताना है आपको कमेंट में, और यहाँ पर अभाज्य कितनी होती है ये भी आपको बताना है। ये डायरेक्ट आपको याद होना चाहिए, एग्जाम में आपको गिनना नहीं है कितनी है, ये तो आपको नॉर्मल याद ही होना चाहिए। यहाँ पर नौ नंबर में पूछा गया एक दो अंकीय संख्या के अंकों का योग आठ है, ठीक है। यदि संख्या से, यदि उस संख्या से छत्तीस घटाया जाता है तो इसके अंक एक दूसरे के स्थान बदल जाते हैं, है ना, बदल लेते हैं। देखो घटाने की बात हो रही है ना, तो नौ से भाग कर दिया करिए बस। मान लेते हैं एक्स प्लस वाई हमारा दिया गया आठ, सीधे लिखिए एक्स माइनस वाई डिफरेंस लिखिए। योग वाले में ग्यारह से भाग देते हैं, जो भी संख्या आपको घट योग वाले में देगा, जोड़ने वाले में वो ग्यारह कहीं ना कहीं मल्टीपल में ही देगा, और घटाने केस में हमेशा नौ के मल्टीपल में देगा। ये कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट आपको याद रखना है। नौ चौको छत्तीस सीधे लिखो। अब यहाँ पे काटो, टू एक्स बराबर आएगा आपका बारह, एक्स बराबर छः आएगा, तो वाई बराबर आपका दो आएगा। संख्या मान के चलते हैं दस एक्स प्लस वाई है, क्योंकि यहाँ पर हमने दहाई में से घटाया इकाई, ये संख्या हमारी बनेगी दस का साठ, साठ में दो जोड़ेंगे बासठ इसका आंसर आएगा। मतलब आप सेकेंडों में सवाल लगा सकते हैं, मतलब मुजबानी भी लगा सकते हैं बिना पेन कॉपी के भी। हाँ, यहाँ पर देखिए जवाब हमारे बीच आ चुका है। हाँ, ऑप्शन से भी कर सकते हैं, बिल्कुल सही है, हम ऑप्शन को ध्यान ही नहीं दिए, अच्छा हुआ हम, हालाँकि इसके पहले जितने भी आपको क्लासें लिए थे सभी में हमने ऑप्शन से ही बताया है। ये दिमाग में देखो, कहते हैं ना दिमाग में कभी कभी कोई चीज़ नहीं जाती, ये ऐसे सवाल हमने हमारे वीडियो देखो कि हमने ऑप्शन से ही बताया है, आज हमने पता नहीं कैसे बेसिक्स लगा दिया। देखो ऑप्शन देखो, दो संख्याओं का योग देखिए आठ कहाँ हो रहा है, सभी में हो रहा है, इससे तो पता नहीं चलेगा। आगे लिखा है, देखो यहाँ पर लिखा है छत्तीस, इनमें डिफरेंस कितने का है, छत्तीस, इनके डिजिट में अंतर देखिए कितने का है, तीन का है ना, इनके डिजिट में अंतर कितने का है, तीन और छः में तीन का अंतर है, यानी नौ त्रिका सत्ताईस, एक में नौ का अंतर होता है और यहाँ पर छः तीन नौ, तो यानी यहाँ पर आपका कितना होगा, तीन होगा, सत्ताईस। लिखा यदि उस संख्या छत्तीस अगर घटाया जाता है तो इसके अंक एक दूसरे से बदल जाते हैं, ठीक है ना। तो अब यहाँ पर बोला गया तो वो संख्या कौन सी हो, ऑप्शन से लगा लो, कोई भी ऑप्शन ले लो, बासठ ही ले लो, ठीक है ना। इनका आग बासठ है, अब बासठ है ये, ये मान लो बासठ लिया हमने, अंक बदलो इसके, हमने छब्बीस कर दिया है ना, छब्बीस कर दिया, देखो क्या छत्तीस आ रहा है, बारह में छः गया छः, पाँच में दो गया तीन, आ गया। तो ऑप्शन से भी लगा सकते हो, कोई इसमें दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है ना। जो भी ऑप्शन लिखिए उसको रिवर्स करिए, रिवर्स करने के बाद देखिए छत्तीस किसमें आ रहा है, जिसमें छत्तीस आ गया समझो वही आंसर आपको हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, आप लोगों ने कमेंट नहीं किया एक से लेकर सौ तक में कितनी जुड़वा आवाज संख्या होती है। जुड़वा आवाज संख्या आपने नहीं बताया किसी ने कमेंट करके, एक से लेकर ट्विन प्राइम नंबर कितने होते हैं। हारात्मक श्रेणी में देखिए एक के बटे में हमेशा लिखा रहता है, समांतर श्रेणी का उल्टा होता है आपका हारात्मक श्रेणी, ठीक है ना। तो एक के बटे में आपको ये देखना है कि जो अंतर है वो डिफरेंस बराबर होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सेकेंड नंबर पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर एक बटे एक लिख लो, एक बटे चार, एक बटे सात और एक बटे दस। इनमें अंतर देखिए तीन का, इसमें भी तीन का, इसमें भी तीन का, तो यही वाला आंसर आपका होगा। हमेशा एक के बटे में ही लिखा होगा। हाँ गुड मॉर्निंग। चलिए यहाँ पर देखिए जवाब देते रहिए, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। यदि एक एपी समांतर श्रेणी का दूसरा पद आपका तेरह है और पांचवा पद आपका पच्चीस है तो सातवां पद क्या होगा? देखिए समांतर श्रेणी से संबंधित प्रश्न आपका दिया गया है, है ना। यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम आपको बताने वाले हैं दूसरा पद दिया गया है। देखो इसमें लिखा कैसे जाता है, पहला पद ए, फिर ए प्लस डी ऐसे चलता है, फिर ए प्लस टू डी, फिर ए प्लस थ्री डी, है ना, ऐसे चलता है। तो ये मान के चलो प्रथम पद है, द्वितीय पद है, तृतीय, चतुर्थ। जब भी चतुर्थ पद होगा तो उसमें तीन डी लिखेंगे। पांचवा पद की बात करेंगे ए प्लस फोर डी लिखेंगे, ये आपको याद रखना है। दूसरा पद बोला है तो आपको लिखना है A plus D, A plus D बराबर तेरह है। और पांचवा पद की बात हो रही तो ए प्लस कितना दिया गया है, फाइव डी, सॉरी पांचवा मतलब चार लिखेंगे, एक कम लिखेंगे, अभी हमने बताया था। पांचवा पद कहेगा तो फोर डी लिखेंगे, एक कम आएगा क्योंकि ए से स्टार्ट होता है ना, इसलिए जब पांचवा पद होगा तो ए प्लस फोर डी, ये हमारा पच्चीस दिया गया है। अब इसको आप माइनस करने पे सॉल्व कर सकते हैं, ये कैंसिल होगा, माइनस का थ्री डी आएगा। अब पच्चीस में से तेरह घटाएंगे तो आपका कितना आएगा, बारह आएगा, माइनस का बारह आएगा, माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा, डी बराबर आपका चार आएगा। डी बराबर कितना आपका आ जाएगा यहाँ पे, चार आ जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर सातवां पद पूछा गया, सातवां पद के लिए क्या होगा, ए प्लस सिक्स डी होगा, है ना, एक कम कर देंगे। पहला पद हमको पता ही था, पहला पद यहाँ पे अच्छा ए निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ए निकाल लेंगे तो ए बराबर नौ आएगा ना। देखिए डी बराबर चार आया, ए प्लस डी कितना तेरह है, तो इसका मतलब ए हमारा नौ रहा होगा, है ना। अब इसमें रख लीजिए तो नौ अब प्लस यहाँ पर कितना आएगा चौबीस, छः चौको चौबीस, चौबीस नौ कितना होता है, नौ चार तेरह यानी तैंतीस होगा, विकल्प नंबर बी होगा। ग्यारह नंबर का देखिए सभी लोग चेक कर लीजिए क्या आपका बी नंबर आंसर आ रहा है। हाँ एक से लेकर सौ तक में आपकी देखिए आभास संख्या, ये प्रश्न हम आपको बता रहे थे, एक से लेकर एक से सौ तक में जो आभास संख्याएं होती हैं लिख दे रहे हैं यहाँ पे, आभास संख्या आपकी पच्चीस होती है, और जो जुड़वा संख्या होती है जिसे ट्विन प्राइम नंबर कहते हैं, ट्विन प्राइम नंबर, ठीक है ना, twin prime number, twin prime number को बोलते हैं जुड़वा आभास संख्या। क्या बोलते हैं, जुड़वा आभास संख्या। ये आपकी आठ होती है, एक से लेकर सौ तक में आठ होती है, जोड़े होते हैं ना इसमें दो दो के आभास संख्याओं का, तो ये आपकी आठ होती है, ये आपकी पच्चीस होती है, ठीक है, डायरेक्ट आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं।
एक छात्र परीक्षा में सही उत्तर देने पर चार अंक प्राप्त करता है और प्रत्येक गलत उत्तर देने पर उसके दो अंक काट दिए जाते हैं। वह कुल चालीस प्रश्नों के उत्तर देता है और सौ अंक प्राप्त करता है। उसने कुल कितने प्रश्नों के उत्तर गलत दिए? देखो, इस प्रश्न को आप कई तरीके से लगा सकते हैं, कई तरीके हैं आपके, कई मेथड है, कम से कम तीन से चार चार तरीके से वीडियो हमने ऑलरेडी बता रखा है पहले से ही, जब भी आते हैं। चलो इसको हम एलिगेशन से लगा दे रहे हैं। हम ये मान लेते हैं कि टोटल चालीस प्रश्न उसने अटेंड किया और चालीस में चालीस से उसने सही कर दिया। एक तरफ लिखेंगे कंडीशन सही की और दूसरी तरफ लिखेंगे गलत की, अब बीच में लिख देंगे ओवरऑल कितने नंबर वो प्राप्त करता है। यही मतलब होता है एलिगेशन का। तो हमने मान लिया अगर चारों के चारों मतलब चालीस के चालीस ही प्रश्न सही हैं और एक प्रश्न चार नंबर का, तो टोटल वो एक साठ नंबर प्राप्त करेगा। अगर हम मान के चलते हैं दूसरी कंडीशन में वो चालीस के चालीस गलत कर दिया, एक प्रश्न दो नंबर में कट रहा है, तो चालीस में कितना कटेगा, चालीस दूनी अस्सी, मतलब कट जाएगा ये। बीच में आपके सौ नंबर प्राप्त हो रहे हैं। एलिगेशन कैसे लगाते हैं सभी को पता होगा। ये जो आपका ऐड हो जाएगा एक सौ अस्सी आएगा, इसका डिफरेंस लेंगे साठ आएगा, जीरो जीरो काट लेंगे, तीन दूनी छः, यहाँ पर छः कम छः, छः त्रिक अठारह, यानी दोस्तों रेशियो हमारा तीन अनुपात एक आएगा, तीन अनुपात एक आएगा टोटल हमारा, यानी फोर यूनिट बराबर कितना आपके प्रश्न थे चालीस, फोर यूनिट बराबर चालीस है, है ना। तो आपसे पूछा क्या गया था गलत, यानी एक यूनिट बराबर कितना आएगा आपके दस। तो प्रश्न में बोला गया था कितने प्रश्नों गलत किया उसने, दस प्रश्नों किया, है ना, और तीस प्रश्न उसने सही किए होंगे। तो इस तरीके से आप लगा सकते हैं तेजी से, कोई इसमें बहुत बड़ा इशू आपका नहीं है। आगे बढ़ते हैं, लेखपाल में पूछा गया था दो हज़ार पंद्रह में, पहली पैंतीस सम प्राकृतिक संख्याओं के गुणनफल में दहाई के स्थान पर कौन सा अंक आएगा। अगर हम पहली पैंतीस सम प्राकृतिक संख्या लेते हैं तो हमारे पास दो होगा, चार होगा, छः होगा, आठ होगा, दस होगा, और ये सिलसिला जो है चलता रहेगा, है ना, चलता रहेगा। और भी नंबर हमारे पास आएंगे, बीस आएगा, बाईस आएगा, ऐसे चलता रहेगा, ये कभी ख़त्म नहीं होगा। और ये पैंतीस बोला है तो सत्तर तक तो पहुंचेगा ही। अब गुणा करोगे तो देखिए यहाँ पर भी जीरो है, यहाँ पर भी जीरो, लास्ट में डबल जीरो और भी जीरो आ सकते हैं। मतलब दहाई का पूछा है तो कन्फर्म है दहाई में जीरो तो आएगा ही, हंड्रेड परसेंट जीरो आएगा। आंसर आपका डी नंबर आपका बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। उम्मीद है समझ गए होंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर बताना है आपको निम्नलिखित में ऐसी कौन संख्या है जो एक अभाज्य संख्या नहीं है। आपको प्रश्न देखते ही लग रहा होगा अभाज्य संख्या बोला गया कौन सी नहीं है, तो अभाज्य संख्या कौन लिखा है ना, कौन संख्या एक अभाज्य संख्या नहीं है, बताइए। देखिए यहाँ पर जो यहाँ पर आपका लिखा हुआ है ये तो अभाज्य संख्या लग रहा है, ये भी है, ये भी है, ये नहीं होगा। पूछो क्यों? ये संख्या एक ऐसी संख्या है जो उन्नीस से भी कट रहा है आपका, और तेईस से भी कट रहा है। आप काट के देख सकते हैं, उन्नीस से भी कटेगा आपका ये, तेईस से भी कटेगा, भाग दे लीजिएगा। तो आंसर आपका यहाँ पर डी नंबर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पहला आपसे पूछा गया है, निम्नलिखित को हल करिए। और 2.36 के में बार लगा हुआ है, इसमें भी बार लगा हुआ है है ना, दो दो नंबरों पे लगा हुआ है और हमें बताना है इसका मान क्या होगा। जब भी ऐसे प्रश्न होते हैं तो हम कैसे लगाएंगे, सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये जो फर्स्ट वाला प्लस का, ये भी प्लस का, दोनों को जोड़ देंगे। तो इसको हम थोड़ा इस तरीके से लिख सकते हैं, टू पॉइंट थ्री सिक्स में बार लगा है ना, ऐसे लिख लीजिए, थ्री सिक्स थ्री सिक्स लिख लीजिए, दो बार तो कम से कम लिख ही सकते हैं। और यहाँ पर इसको लिखेंगे फोर पॉइंट, बहुत आसान तरीका आपको बता रहे हैं, इससे आपको ऐड करेंगे बहुत ही आसान तरीके से लगेगा, छः तीन नौ तीन तीन छः, छः तीन नौ तीन तीन छः, चार दो छः, ये आपका आएगा। इसके बाद हमें ये माइनस भी करना रहेगा, three point zero five zero five. अब यहाँ पर आप माइनस करेंगे, नाइन में मतलब फाइव गया फोर, यहाँ पर सिक्स आएगा, नाइन में फाइव गया फोर, और यहाँ पर सिक्स आएगा, सिक्स में थ्री गया थ्री। अब ये नंबर आएगा ना, ये ऐसे चलता रहेगा, ये ख़त्म नहीं होगा। तो इसको हम बार के रिस्पेक्ट में कैसे लिखेंगे, three point six four six four के ऊपर बार लगा देंगे। तो आंसर आपका यहाँ पर पहला नंबर आपका होगा। ये मेथड आसान है, अब इस तरीके से लिख के जोड़ सकते हैं, बाकी इससे आसान मेथड कोई नहीं है। ये वाला सबसे बेस्ट मेथड होता है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा आपका। यहाँ पर देखिए आपको बताना है, जब zero point three five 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 को भिन्न में बदला जाता है तो परिणाम क्या होगा। आप देख रहे हैं ना, three five three five three five repetition हो रहा है। और जब कभी रिपीटेशन होता है तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं लिखने में। और यहाँ पर दो नंबर पे बार लगा हुआ है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पैंतीस तो लिखेंगे ही, और जितने डिजिट पे बार लगा होता है उतने ही नौ आपको लिख देना है। आंसर आपका ये होगा। अगर यहाँ पर तीन डिजिट पे लगा होता तो फिर तीन बार नाइन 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 आपको लिखना पड़ता। ऑप्शन नंबर ए होगा सही यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर देखिए तीन आपसे पूछा गया, लोअर एग्जाम लोअर सेकंड में पूछा गया था 2019 में। सारे के सारे प्रश्न आपके UP triple S C based हैं। और यहाँ पर देखिए बताना है आठ रुपये आठ पैसे को दर्शाने के लिए दशमलव अभिव्यक्ति क्या होगी। आठ रुपये आठ पैसे को दर्शाने के लिए दशमलव अभिव्यक्ति क्या होगी। आठ रुपये हैं और आठ पैसे हैं, तो सिंपल है, इसको आप लगा सकते हैं। आठ रुपये आठ पैसे को हमें दशमलव में लिखना है। सबसे पहले हम इसको अगर हम बात करते हैं, आठ रुपये जब भी पैसे में लिखा जाता है उस डिजिट को दशमलव के दो अंक में लिखना पड़ता है, क्योंकि उसमें सौ का भाग देते हैं, क्योंकि एक रुपये में सौ पैसे होते हैं। और जब हम इसको पैसे को रुपये में बदलेंगे तो आप कहेंगे सौ का इसमें भाग कर दीजिए तो दशमलव जीरो वेट आएगा, यानी एट में से दशमलव जीरो एट ऐड कर देंगे, यही हमारा आंसर फाइनल आंसर हो जाएगा रुपये में। सी नंबर आपका सही होगा।
यहाँ पर देखिए पूछा गया शांत दशमलव क्या होता है। एक शांत होता है, एक अशांत होता है। शांत अशांत का सिंपल सी बात है कि इसका मतलब टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग इंग्लिश वर्ड होता है। नॉन टर्मिनेटिंग जिसका भाग कभी खत्म ही न हो, चलता रहे, और टर्मिनेटिंग का मतलब होता है जो खत्म हो जाए। जैसे एग्जाम्पल हम आपको दे रहे हैं, जैसे हमने मान लो लिखा है, आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल दे रहे हैं ताकि क्लियर हो जाए वो चीज़ हम आपको क्या बताना चाह रहे हैं। मान लेते हैं हमने क्वेश्चन पे लिखा है आपका दस बटे मान लीजिए बीस लिखा है, इसको हम सॉल्व करते हैं, यहाँ पर एक बटा दो आएगा, दो का भाग एक में देंगे, दशमलव गया, जीरो आया, दो पंचे दस। अब इसके बाद इसका काम खत्म हो गया, अब ये सॉल्व नहीं होगा, यहीं से हमारा फाइनल आंसर दशमलव पाँच आ गया। अब इसी जगह अगर एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम आपसे कहा एक बटा तीन का भाग करिए, तो आप कहेंगे ठीक है, तीन का भाग जब एक में देंगे, दशमलव लगाएंगे, जीरो बढ़ाएंगे, तीन त्रिका नौ, और फिर एक आएगा दशमलव लगाइए, फिर जीरो बढ़ा लेंगे, तीन त्रिका नौ, फिर बढ़ाएंगे जीरो, तो आपका इसी तरीके तीन त्रिका नौ, फिर आएगा दस नौ। तो कहने का मतलब दशमलव तीन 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 ये चलता रहेगा सिलसिला, और ये कभी बंद नहीं होगा। जब कोई चीज़ उसका आंसर चलता ही रहे कंटिन्यू, वो क्या होता है, नॉन टर्मिनेटिंग होता है। मतलब टर्मिनेटिंग मतलब यही होता है कि अभी अशांत नहीं है, जैसे कोई बच्चा रोता है ना, उसको मार दो, अगर वो शांत हो गया ठीक है, रोता ही रहे रोता रहे कंटिन्यू, तो उसे क्या बोलेंगे, अशांत। तो ये भाग क्या है, अब इसमें भाग देंगे तो ये देखिए चलता रहेगा, ये भी चलता रहेगा, ये भी चलता रहेगा, बट दो का भाग जब एक में देंगे दशमलव पाँच आएगा, यहीं से हमारा ये शांत हो जाएगा। इसी को हम बोलते हैं टर्मिनेटिंग और डेसिमल फ्रैक्शन, ठीक है ना। आंसर आपका यहाँ पर सी होगा, सी नंबर आपका सही होगा। क्वेश्चन नंबर देखिए पाँच आपसे पूछा गया है, व्यापम प्रशिक्षक 2018 में पूछा गया था। दो सौ पैंतीस, तेईस दशमलव पाँच, दो दशमलव तीन पाँच। जब भी इस टाइप के सवाल होते हैं तो कई सारे बच्चे क्या करते हैं कि इसको ऐड करते हैं लिख के, है ना, ऐसे ऐड करते हैं, दो सौ पैंतीस लिखेंगे, दशमलव लगा के जीरो जीरो बढ़ा लेंगे, फिर तेईस दशमलव पाँच लिखेंगे, फिर दो दशमलव तीन पाँच ऐसे लिखेंगे, फिर दशमलव दो तीन पाँच लिखेंगे, फिर ऐसे दशमलव जीरो दो तीन पाँच लिखेंगे, फिर सबको जोड़ेंगे। ये मेथड आपको नहीं लगाना, इतना टाइम किसके पास रहता है कि इसको आप इतना बड़ा जोड़ेंगे, ऐड करेंगे। बहुत ही सिंपल तरीका हम आपको बताने वाले हैं कैसे लगाएंगे। देखो सबसे पहले आपको देखना है दशमलव का जो डेसिमल लगा हुआ हाईएस्ट डिजिट पे कौन सा है। यहाँ पर देख रहे हैं हाईएस्ट आपका फोर डिजिट पे लगा हुआ है, यहाँ पर थ्री है, यहाँ पर टू है, यहाँ वन है, यहाँ पर लगा ही नहीं। तो मैक्सिमम देख रहे हैं फोर डिजिट पे लगा हुआ है। तो अब हम जितने भी लास्ट में फोर डिजिट में जो भी नंबर आ रहा है, देखो फोर डिजिट पे तो लगा ही है, लेकिन इसमें यूनिट डिजिट देखेंगे तो आपका फाइव है। तो हम ये देखेंगे कि फोर डिजिट में डेसिमल कहाँ कहाँ लगा हुआ है और उसका हम लास्ट डिजिट वाला ले रहे हैं। यहाँ पर फोर डिजिट में हमें फाइव मिल चुका है और यहाँ पर फोर डिजिट है नहीं, और यहाँ पर भी नहीं है, यहाँ पर भी नहीं, यहाँ पर भी नहीं, कोई बात नहीं, पाँच ही ले लेंगे। अब हम तीसरा डिजिट देख रहे हैं, तीसरे डिजिट पे हमारा यहाँ पर देखिए यहाँ पर जीरो दो तीन या तीस, तीसरा नंबर यानी तीसरे डिजिट पे हम ले रहे हैं, यहाँ पे तीन आ रहा है। यहाँ से देखेंगे तीसरे डिजिट पे पाँच आ रहा है, यानी पाँच तीन आठ हो गया, है ना। अब कोई नंबर नहीं है तीसरे डिजिट में, तो पाँच तीन आठ कर देंगे। अब दूसरा डिजिट पे चेक करेंगे तो यहाँ दशमलव जीरो दो है, यानी जीरो के बाद दो, यानी दूसरे नंबर पे है। यहाँ पे दूसरे नंबर पे तीन है, है ना, यहाँ पे दूसरे नंबर पे पाँच है, तो पाँच तीन आठ दो दस आएगा। पाँच तीन आठ और यहाँ पर कितना था आपका दो था, दो यहाँ पर ये कितना था दो तीन दो पाँच, पाँच पाँच दस होगा, दस होगा ना, तो यहाँ पर दस की क्या कर देंगे, जीरो बढ़ा लेंगे। अब सिंगल डिजिट में देखेंगे तो यहाँ दशमलव जीरो था, यहाँ दो था, यहाँ तीन था, तीन दो पाँच, पाँच पाँच दस एक ग्यारह, यानी दशमलव वन जीरो एट फाइव आना चाहिए। देखिए कहाँ पे लिखा हुआ है, विकल्प नंबर बी में। तो इस तरीके से आपका समय बच जाएगा, जल्दी जोड़ लेंगे। बाकी बेसिक मेथड आपके पास है ही, जिन्हें नहीं समझ में आ रहा है तो इस तरीके जोड़ लो, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन नंबर देखिए सिक्स नंबर आपको बताना है, दशमलव जीरो जीरो नाइन बटे दशमलव नाइन को भाग करना है। तो देखो ऐसे प्रश्नों को ऐसे लगाते हैं। सबसे पहले दशमलव जीरो जीरो नाइन लिख लेंगे इस तरीके से और दशमलव नाइन, दशमलव यहाँ पर देखेंगे हटाना है, पहले बैलेंस करते हैं। यहाँ पर तीन डिजिट पे लगा हुआ है तो इसको भी हम कोशिश करेंगे तीन डिजिट पे बना लें। तो दशमलव के बाद जीरो बढ़ाना कोई गुनाह नहीं है, बढ़ा लीजिए। अब दशमलव तीन अंक में यहाँ पर भी हो गया, यहाँ पर भी हो गया, हटा लेंगे। और इस तरीके से ऊपर हमारा नौ आएगा, नीचे हमारा नौ सौ आएगा। नौ बटे नौ सौ का मतलब होता है एक बटा सौ होता है, और एक बटा सौ का मतलब सभी को पता ही है, दशमलव जीरो वन यहाँ पे लिख सकते हैं। आंसर आपका डी नंबर सही होगा। निम्नलिखित को दशमलव में व्यक्त करिए, है ना। यहाँ पर देखिए जवाब देना है, क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर क्या होगा। सेवन का आंसर यहाँ पर क्या होगा, दशमलव जीरो जीरो वन परसेंट है, आपको बताना है इसका आंसर क्या होगा। तो दशमलव लिखेंगे जीरो जीरो वन बटे सौ कर लेंगे। दशमलव हटा के आप चाहे तो ऐसा करिए, तीन डिजिट में तो है ही यहाँ पे, दो और ऊपर चला जाएगा, यानी टोटल आपका पाँच डिजिट पे आएगा। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर डी नंबर राइट आंसर आपका हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। इनमें से कौन एक सेकंड को एक घंटे का दशमलव भाग दर्शाता है? एक सेकंड, यहाँ पर बताना एक सेकंड को एक घंटे का, एक सेकंड को एक घंटे का दशमलव भाग दर्शाता है। एट नंबर का जवाब क्या होगा? एक घंटे में हमारे, एक घंटे में जो हमारे होते हैं छत्तीस सौ सेकंड होते हैं। कितने होते हैं? छत्तीस सौ सेकंड होते हैं। इसको आप आसानी से लगा सकते हैं। एक सेकंड लिखिए और यहाँ पर छत्तीस सौ लिखिए, बस इसको सॉल्व कर लीजिए। इसको जब सॉल्व करेंगे तो आपका आएगा दशमलव जीरो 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 दो सात घंटा। विकल्प यहाँ पे सी नंबर आपका सही होगा।
नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, एक्स का मान क्या होगा? ऐसे प्रश्नों को आप बाई ऑप्शन से लगा सकते हैं। एलसीएम अगर हम लेते हैं आठ सत्ते छप्पन, तो यहाँ पर तिरपन हमारा आना चाहिए। ऑप्शन ले लो, तीन ले लो, तीन बटे आठ, चार बटे सात, आठ सत्ते छप्पन, सात त्रिका इक्कीस, आठ चौका बत्तीस, जोड़िए क्या तिरपन आ रहा है? बिल्कुल आ रहा है। तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं, है ना, इस तरीके से आप लगा सकते हैं, क्योंकि हाँ जो भी ऑप्शन आप लेंगे ना, बस आपका आंसर आ जाएगा। छप्पन यहाँ पर था, ये इसका एलसीएम ले लीजिएगा। अब ऐसे आप समझिए ना कि आठ चौके बत्तीस तो इधर आ ही रहा है, अब सात में गुणा करें कितने करें कि हमारा तिरपन आना चाहिए। सात का इक्कीस तिरपन होगा ना, सात चौका अट्ठाईस जोड़ेंगे तिरपन थोड़ा आएगा, सात दूनी चौदह जोड़ेंगे तिरपन थोड़ा आएगा, सात पन्ना पैंतीस बत्तीस में जोड़ेंगे तिरपन थोड़ा आएगा। तो ऑप्शन आपको देख के अकॉर्डिंग तेज़ी से लगा सकते हैं। सबसे छोटी संख्या इनमें से कौन सी है? कई मेथड है लगाने के, इसको आप ये तो क्रॉस प्रोडक्ट मेथड से लगा लीजिए या तो आप डिवाइड डिवाइड कर लीजिए। कई मेथड हैं जैसे कि आप जानते हैं, सात बटे तेरह है, ग्यारह बटे तेरह है और चौदह बटे तैंतीस है और आठ बटे पंद्रह। छोटी का हमने क्रॉस प्रोडक्ट मेथड के बताया है, आप क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, तेरह सत्ते इक्यानवे, ग्यारह गुणे तैंतीस करेंगे तो कन्फर्म ये वैल्यू ज़्यादा ही इधर की आएगी, इसको हटा दीजिए। इसके बाद इसका गुणा करेंगे तो कितना आएगा, सात त्रिका इक्कीस, सात त्रिका इक्कीस में एक आएगा, सात त्रिका इक्कीस दो तेईस होता है, इसका गुणा करेंगे तेरह चौका बावन, तेरह पाँच अठारह, यानी ये आपका ज़्यादा आ रहा है, इसको भी हटा दीजिए। अब इनका खेल बचा है, यहाँ पर गुणा करेंगे तो क्या आएगा, पंद्रह चौको साठ, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह चौको साठ, पंद्रह एकम पंद्रह और पंद्रह छः कितना होता है, इक्कीस होता है। और इसका गुणा करेंगे इधर वाले में कितना आएगा, आठ त्रिका चौबीस, आठ त्रिका चौबीस और दो छब्बीस, यानी ज़्यादा इसमें इधर वाला आ रहा है तो ये भी हटा देंगे, यानी आंसर हमारा चौदह बटे तैंतीस होगा, विकल्प नंबर सी। देखिए क्रॉस प्रोडक्ट मेथड में क्या होता है कि पहले आपको दो भिन्नों को आपको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, जिधर की वैल्यू ज़्यादा आती है उसको हटा देना, छोटा वाला आपको लेना है। एक वैल्यू हट गई ना तो एक फ्रैक्शन कम हो गई, इसके बाद अगले से उसके साथ कंपेयर कराएंगे, जिसमें बड़ा आएगा उसको हटाते चले जाना है, और इस तरीके से आप तेज़ी से लगा सकते हैं। कई मेथड हैं, डिवाइड करके लगा सकते हैं, दशमलव में निकाल के भी चेक कर सकते थे। यहाँ पर लिखा हुआ यदि 1.5x बराबर 0.04y हो तो y माइनस एक्स प्लस बटे में y plus x का मान क्या होगा। देखिए ऐसे प्रश्नों का आपको कैसे लगाना है। देखिए यहाँ पर 1.5x दिया है और 0.04y दिया है, एक सेकेंड बराबर में दिया है, कोई बात नहीं, दस एक दशमलव पाँच एक्स है, दशमलव जीरो फोर वाई है। आप ऐसा करिए इसको बटे में ले आइए, यानी हम एक्स अपान वाई को क्या लिखना चाहते हैं, दशमलव जीरो चार और यहाँ पर वन पॉइंट फाइव, इसके दशमलव बढ़ा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, दशमलव दशमलव हटा लीजिए, दो से काटिए, दो दूनी चार, यहाँ पर पचहत्तर आएगा।
अब एक बार जोड़ो, एक बार घटाओ, है ना। तो इसको आपने एक मेथड पढ़ा होगा, याद होगा आपको, योगांतर अनुपात, है ना। कंपोनेंडो एंड रूल होता है आपका एक, कंपोनेंडो एंड कंपोनेंडो रूल होता है, योगांतर अनुपात होता है। तो आपको क्या करना है, y माइनस एक्स एक बार घटाइए, एक बार जोड़ दीजिए, तो पचहत्तर में दो घटाएंगे तिहत्तर आएगा, दो जोड़ेंगे सतहत्तर आएगा। तिहत्तर बटे सतहत्तर आपका, सॉरी या तो सेवन पॉइंट थ्री लिखा था, यहाँ पे आंसर आपका ए नंबर होगा, ए नंबर यहाँ पे सही होगा, ग्यारह नंबर का ए नंबर। आगे हम बढ़ते हैं, पाँच का स्थानीय मान पूछा गया, दशमलव के देखिए इधर वाला नहीं है, इधर पूछा है बाईं साइड पे, तो बाएं साइड में तो हमारा तीन सौ सत्तावन ही लिखा है, पाँच का स्थानीय मान आपका पचास होगा। इधर से दशमलव से कोई मतलब नहीं है, उसका अलग तरीके से निकाला जाता है, हमें इधर लेफ्ट साइड से मतलब था, तो पचास यानी पाँच दस का मतलब क्या होता है, पचासी होता है। तो आंसर यहाँ पे आपका बी नंबर सही होगा। यहाँ पर देखिए गुणा करना है दशमलव पाँच दशमलव जीरो जीरो दो और गुणा करेंगे तो कितना आएगा, पाँच दूनी दस, है ना। यहाँ पे गुणा करेंगे दशमलव पाँच का, पाँच दूनी दस होगा और दशमलव तीन डिजिट पे यहाँ पर एक डिजिट यहाँ पे, टोटल चार डिजिट पे लगाना है, तो दशमलव जीरो जीरो वन जीरो लगा देंगे। आंसर देखिए कहाँ पे है आपका, दशमलव जीरो जीरो वन, इतना ही लिख रहे हैं यहाँ पे, कोई दिक्कत नहीं है। इसके आगे आप जीरो भी बढ़ा सकते हैं, कितना भी जीरो बढ़ा लो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आंसर तो हमारा मतलब सिर्फ यहीं तक ही रहेगा। ऑप्शन नंबर ए नंबर होगा, ठीक है ना, कोई इससे इशू नहीं है, ऑप्शन नंबर ए आपका सही होगा। पाँच बजे चौदह में क्या घटाया जाए कि प्राप्त भिन्न सात बटे बयालीस हो जाए, तो आपको देखिए क्या घटाना है आपको बताना है, चौदह नंबर में जवाब क्या होगा। तो सिंपल सी बात है, इसको आप लगा सकते हैं, क्या घटाया जाए कितना हो जाए। तो आपको क्या करना है, पाँच बटे चौदह में से आपको घटा लीजिए सात बटे बयालीस, एलसीएम आपका कितना आएगा सात बटे बयालीस में, सात बटे बयालीस को सॉल्व कर सकते हैं, सात एकम सात, सात छः बयालीस, है ना। या फिर ऐसा करिए, इसको ऐसे ही रहने दीजिए, बयालीस एलसीएम ले लीजिए, तीन पर पंद्रह होगा, चौदह का बयालीस, और यहाँ पर आएगा सात, पंद्रह में सात गए आठ बटे बयालीस, आठ बटे बयालीस को काटेंगे दो चौको आठ, यानी चार बटे इक्कीस होगा आंसर, चार बटे इक्कीस आएगा। बोला ना इसमें क्या घटा है, हमने मान लिया एक से घटा रहे हैं, में क्या घटाया जाए कि प्राप्त भिन्न सात बटे बयालीस हो जाए, तो आंसर आपका यही वाला आएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। एक शिक्षिका ने कक्षा में एक वास्तविक भिन्न हल किया और उस छात्रों को यहाँ पर बताया गया उसी वास्तविक भिन्न के अंश और भाजक में उतनी धनात्मक संख्या के बराबर वृद्धि की तब नया भिन्न क्या होगा। हमेशा याद रखिए कि जब भी भिन्न के अंश और हर में आप बोला है ना साफ साफ, पढ़िए क्वेश्चन को ध्यान से। एक वास्तविक भिन्न हल किया और छात्रों के लिए एक नियत कार्य के रूप में उन्होंने उसी वास्तविक भिन्न के अंश और हर उतनी धनात्मक संख्या के बराबर जोड़ दिया। मतलब अंश जो है ना उसी में अंश में जोड़ रहे हैं और फिर हर में उतना ही जोड़ रहे हैं। तो हमेशा याद रखिएगा जो भिन्न होगी ना उसकी वैल्यू हमेशा बढ़ के ही आती है। नई वाली जो भिन्न आएगी उसकी वैल्यू हमेशा क्या आएगी, बढ़ी हुई वैल्यू आएगी। आप पूछेंगे आप कैसा होगा, ये तो आप रट्टा मार सकते हैं, लेकिन हम आपको थोड़ा समझा दे रहे हैं। हमने मान लिया एग्जाम्पल में कि आपकी जो भिन्न है एक बटा दो है, ये मान लिया हमने, मान लिया अपनी तरफ से, और इसकी वैल्यू क्या होगी, दशमलव पाँच होगी, सभी को पता है। अब हम, अब हम क्या करने वाले हैं कि ये जो दशमलव पाँच इसका मान है, इसमें अंश इसका क्या था, अंश तो एक्चुअल में वन ही था, इसमें हमने ऐड कर दिया, और यहाँ पे हर इसका था दो था, इसमें भी हमने दशमलव पाँच ऐड कर दिया। ऐड करेंगे तो आपका ये वन पॉइंट फाइव आएगा और टू पॉइंट फाइव आएगा। दशमलव हटा लेंगे, पाँच त्रिका पंद्रह, पचपन पच्चीस, यानी दशमलव छः आएगा। अब आप देख रहे हैं दशमलव पाँच दशमलव छः हो रहा है, तो हमने आपसे क्या बोला, इसकी वैल्यू जो होती है बढ़ जाती है मूल भिन्न से, हमेशा मूल भिन्न से अधिक होगा, याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर ए नंबर सही होगा। ऐसे प्रश्न राजस्व निरीक्षक में पूछा गया था 2016 में, और ऐसे प्रश्न कई एग्जामों में भी पूछे जा रहे हैं। कैसे लगाएंगे देखिए, वन माइनस ये लिखा हुआ है ना, एलसीएम लेंगे तो सबसे पहले आप एलसीएम लेंगे तो आएगा यहाँ पर फोर माइनस वन यानी थ्री बाई फोर आएगा। इसको करेंगे फाइव में से वन माइनस करेंगे फोर बाई फाइव आएगा। इसको करेंगे तो आपका आएगा फाइव बाई सिक्स। अब आप देख रहे हैं ना, इस तरीके से सीरीज कटेगी, ऐसे कट रही है, ऐसे ऐसे कट रही है, कट रही ना, ऐसे जो भी सीरीज हमारी n minus one upon n है ना, तो ये भी कहीं ना कहीं इस नंबर से कटेगा। ऊपर थ्री बचेगा, नीचे एन बचेगा, आंसर आपका थ्री बाई एन हो जाएगा। तो इस तरीके से आप तेज़ी से लगा सकते हैं। ऑप्शन यहाँ पे डी नंबर आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा, यदि एक चवालीस बटे जीरो दशमलव एक चार चार है तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर आप ऐसा कर सकते हैं, ये दशमलव हटा के यहाँ जीरो बढ़ा लेंगे तो यहाँ दस एक्स हो जाएगा, और दस एक्स बराबर इतना, इस ये तो बराबर ही हो गया सेम, दस एक्स बराबर इतना तो एक्स बराबर कितना आएगा, है ना, तो इसको आप लगा सकते हैं। सेवेंटी नंबर का जवाब यहाँ पर आएगा, दशमलव चार अंक में लग जाएगा, तीन डिजिट यहाँ पर है, यहाँ पे है, चौथा चार डिजिट पे देखिए कहाँ लगा हुआ है, ऑप्शन नंबर ए लगा हुआ है, point zero one four four. उम्मीद है क्लियर हो गया होगा, नहीं क्लियर हुआ है तो बाद में पूछ लीजिएगा। एक भिन्न और उसके व्युत्क्रम का योग आपका दिया गया है, माइनस का नवासी बटे चालीस है, दोनों भिन्नों में से छोटा भिन्न क्या होगा। देखिए क्वाड्रेटिक इक्वेशन इसमें आपका बन सकता है, क्योंकि अगर हम भिन्न एक्स मानते हैं इसका व्युत्क्रम वन अपान एक्स होगा। इन दोनों का योग हमें क्वेश्चन में दिया गया है, ठीक है ना, तो इसको आप लगा सकते हैं। और छोटी भिन्न पूछा गया है तो इसको आप घर में भी सॉल्व कर सकते हैं। थोड़ा हम इक्वेशन बना दे रहे हैं, बाकी इसका आंसर जो है आप लोग घर पे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कितना इसका आंसर आएगा। कुछ लोग आप भी करिए, वैसे भी आप लोगों का मैथ में पढ़ने में मन लग नहीं रहा है, है ना, हमने पढ़ाया चले गए, पेपर होगा ना तब मालूम चलेगा, पेपर जब इसका होगा पीटी का तब आपको वास्तविकता पता चलेगी, शायद पढ़ लिए होते तो काश काफ़ी अच्छा होता।
अभी समझ नहीं आता बच्चों को, जब पेपर में रिजल्ट आता है ना तब मालूम चलता है कि हमने कहाँ पर कमी की है। बाकी कोई ये देखे या ना देखे कोई फ़र्क नहीं पड़ता हमें। हमारा काम है पढ़ाना, आपका काम है पढ़ना। हम तो पढ़ाएंगे, आपकी इच्छा है तो पढ़िए, नहीं इच्छा है तो मत पढ़िए, पढ़ाई बंद कर दीजिए, संन्यास ले लीजिए। आगे बढ़ते हैं एटीन नंबर, और एटीन नंबर में देखिए भिन्न और उसके व्युत्क्रम का योग दिया गया है। तो सबसे पहले हम एक्स लिखेंगे, अब प्लस का वन अपान एक्स लिखेंगे बराबर आपका माइनस का नवासी बटे चालीस है। ये आपका आएगा एक्स स्क्वायर प्लस का वन, एलसीएम एलसीएम आता ही होगा निकालना, ये आएगा हमारा माइनस का नवासी बटे चालीस, है ना। इसको और सॉल्व करेंगे तो चालीस एक्स स्क्वायर प्लस का चालीस प्लस का नवासी एक्स, यानी कुल मिला के आपका ये ये फ्रैक्शन बनेगा। यहाँ लिख दे रहे हैं चालीस का एक्स स्क्वायर और प्लस का नवासी एक्स माइनस का चालीस बराबर जीरो, ठीक है ना। इसको आप घर पे सॉल्व करिएगा, आंसर बताइएगा, दो वैल्यू आएंगी, देख लीजिए कौन सा छोटा आ रहा है, आप इसको घर पे लगा के आंसर बताइएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए भिन्न लिखा हुआ परिणाम के क्रम में व्यवस्थित करने पर हमें क्या प्राप्त होता है। तो अगर हम प्राप्ति की बात करते हैं तो इसको आप डिवाइड कर सकते हैं सभी में। डिवाइड करने के बाद आप देखिएगा कि कौन सा छोटा बड़ा है, ठीक है ना। एक क्रम से आपको लिखना है, क्रम में आपको आरोही क्रम में लिखना रहेगा, आपको मतलब छोटे से बड़े में लिखना रहेगा। तो आप इसको डिवाइड करके डेसिमल में आएंगे, उससे आप कंपेयर कर सकते हैं, क्योंकि बड़े काफ़ी डिजिट इसमें इसमें बड़ी बड़ी है। एलसीएम लेंगे तो काफ़ी बड़ा होगा। एक रास्ता यही है, आप भाग विधि वाला अपनाइए, भाग करिए और जितना आए उससे आप कंपेयर करके आंसर आप बता दीजिएगा। उन्नीस नंबर का भी आपको आंसर बताना है कमेंट करके क्या आएगा। चकबंदी लेखपाल में पूछा गया था आपका ये। बीस नंबर है, यदि किसी भिन्न के हर में एक जोड़ा जाता है तो भिन्न एक बटा दो हो जाती है, ठीक है। अगर भिन्न के अंश में अगर हम एक जोड़ देते हैं तो भिन्न एक हो जाता है। भिन्न के अंश और हर का योगफल क्या होगा? हमने मान लिया भिन्न हमारी एक्स अपान वाई है और इसमें हमने क्या किया, लिखा भिन्न के यहाँ पर एक्स अपान वाई लिख लेते हैं, हर में हमने क्या किया एक जोड़ दिया तो भिन्न एक बटा दो हो जाती है। इसको थोड़ा सॉल्व कर लेंगे तो दो एक्स बराबर हमारा वाई प्लस वन आएगा, यानी और थोड़ा इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये हमारा आ जाएगा दो एक्स माइनस का वाई बराबर माइनस का वन, ये आपका एक समीकरण बन जाएगा आपका। अच्छा प्लस का वन रहेगा, सॉरी प्लस का वन रहेगा क्योंकि ये तो ऑलरेडी प्लस में ही है, प्लस का वन रहेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है भिन्न के अंश में, ध्यान दीजिएगा भिन्न के अंश में अगर हमने क्या किया, भिन्न के अंश में अगर हमने वन जोड़ दिया, ऐसे जोड़ दिया तो भिन्न एक हो जाता है, यानी एक्स प्लस वन बराबर वाई, तो यहाँ पर आपका आएगा x minus y, x minus y बराबर आपका माइनस का वन आएगा। इन दोनों को आपको सॉल्व कर लेना है, घटाने पे करेंगे, ये साइन बदलेगा, ये प्लस होगा, ये प्लस होगा, कैंसिल होगा, यानी x बराबर आपका कितना आ जाएगा यहाँ पे, x बराबर यहाँ पर आपको जुड़ जाएगा एक एक कितना होता है दो, x की वैल्यू दो आ गई तो y हमारा कितना रहा होगा, y हमारा तीन रहा होगा। दोनों का योग पूछा गया, तीन दो जोड़ लेंगे तो आपका आंसर पाँच आ जाएगा। विकल्प नंबर यहाँ पे बी नंबर आपका सही होगा। अगला प्रश्न हमारा, निम्नलिखित समीकरण में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आपको बताना है क्या आएगा।
तो यहाँ पर सिंपल सवाल है, ऐसे प्रश्नों को आप लगा सकते हैं आसान तरीके से, इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। बॉडमास का रूल पढ़ा ही होगा, बॉडमास का रूल आपने पढ़ा ही होगा। सबसे पहले डिवीजन वाला होगा, सोलह अट्ठे कितना होता है, एक सौ अट्ठाईस होता है, आठ आएगा, आठ गुणे तीन करेंगे, आठ त्रिका चौबीस, सात दूनी चौदह, चौबीस में चौदह घटा लेंगे तो आपका कितना आएगा, दस आएगा। और नीचे हमारा एक्स मान लेते हैं माइनस छत्तीस में तीन घटाएंगे तो तैंतीस आपका आएगा, छत्तीस में से तीन घटाएंगे, है ना, एक्स माइनस छत्तीस ही तो लिखा हुआ है, चलिए कोई दिक्कत नहीं। एक्स माइनस छत्तीस, अच्छा छत्तीस माइनस करेगा, माइनस के तीन माइनस के उनतालीस होगा, अच्छा माइनस के उनतालीस होगा, बराबर आपका वन आएगा। तो यानी एक्स माइनस उनतालीस बराबर आपका दस आएगा। इसको इधर भेज देंगे, एक्स बराबर आपका उनचास आंसर आएगा, बी नंबर, बी नंबर सही होगा आपका। अगला प्रश्न हमारा, यहाँ पर यदि ए बराबर इतना बी बराबर इतना तो ए बी से विभाज्य है तो परिणाम की गणना करना है। तो इनको एक बार एलसीएम लेकर जोड़ लो और भाग दे देना, आंसर आपका आ जाएगा। बाईस नंबर में आंसर आपका आ जाएगा, लगा सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। इसका एलसीएम ले लीजिएगा, इसका एलसीएम ले लीजिएगा, जितना आपका आए, मान लेते हैं ए बराबर कुछ ना कुछ तो आएगा है, बी बराबर भी कुछ ना कुछ तो आएगा, ए अपान बी आपसे पूछा है, इसका इसका डिवाइड करा देना, कैंसिल कर लेना, आपका आंसर आ जाएगा। एलसीएम लेके जोड़ना घटाना घर में कर सकते हैं। बाईस नंबर है ना, इसको लगाइएगा और कमेंट करके जरूर बताइए कि इसका आंसर क्या आ रहा है। अगला प्रश्न बताइए। देखो चकबंदी लेखपाल में है, गुणा करके इस तरीके से सिंप्लीफाई है, लगभग किसके बराबर होगा, गुणा भाग वाले सवाल लगा लेंगे, सिंप्लीफाई ये भी आप करके बताइएगा। अगला प्रश्न बताइए चौबीस नंबर। चौबीस नंबर देखिए कैसे लगाएंगे। चौबीस नंबर में कोई दिक्कत नहीं है, इनको जोड़ लीजिएगा पहले, जोड़ेंगे तो कितना आएगा, दशमलव सात पाँच दशमलव पाँच जीरो करके जोड़ेंगे तो यहाँ पे आपका आ जाएगा वन पॉइंट टू फाइव आएगा, है ना, कितना आएगा आपका वन पॉइंट टू फाइव आएगा। और इसको इसमें घटाएंगे, देखो यहाँ लिख दे रहा है वन पॉइंट टू फाइव, अब इनको घटाएंगे तो आपका आएगा वन, वो टू पॉइंट वन आएगा, कितना आएगा टू पॉइंट वन आएगा। अब प्लस इसमें आठ से गुणा करना है तो आठ से जब गुणा करेंगे, देखो इस सवाल में थोड़ा सा आप करेक्शन कर लीजिए, नहीं तो आंसर फिर आपका नहीं आएगा। करेक्शन ये कर लीजिए, ये आपका डिवाइड का साइन है, यहाँ पे, यहाँ पे डिवाइड कर लीजिएगा, ठीक है ना, तभी आंसर आपका आएगा, अदरवाइज नहीं आ पाएगा, फिर आंसर आपका नहीं आ पाएगा। अभी हमने इनको सॉल्व किया, ये आया, इसको सॉल्व किया, ये आया, ठीक है ना। अब आगे डिवाइड का साइन लगा लेंगे, डिवाइड है, डिवाइड साइन है उसको कर लीजिएगा। अब इसमें देखिए आप लिखा हुआ है, इसका पहले गुणा कर लेंगे, है ना। तो दशमलव एक दो पाँच में फोर पॉइंट एट से गुणा करेंगे तो कितना आपका आएगा, है ना। इसको गुणा करेंगे तो आपका आ जाएगा, गुणा भी करना ना, आपका मतलब गुणा होता है, इसको गुणा कर लेंगे तो आपका आ जाएगा जीरो दशमलव छः आएगा, गुणा कर लीजिएगा, ठीक है, ये आपका आ जाएगा बटे इसमें से इसको माइनस करेंगे, है ना, माइनस करेंगे और इसके बाद लिखा है ना जी आप zero point two five minus zero point two लिखा हुआ है, तो कोई बात नहीं। देखो सबसे पहले आपका मतलब गुणा होता है, इसको गुणा कर लेंगे, यानी जीरो पॉइंट फाइव आएगा माइनस, इसको गुणा करेंगे पच्चीस त्रिका पचहत्तर होता है, दशमलव जीरो सात पाँच तीन डिजिट पे लगेगा आपका, माइनस में आपका जीरो पॉइंट टू लिखा ही था, फिर भाग का साइन है आपका, और इसके बाद इनका गुणा कर लेंगे और साथ में इसका भी गुणा कर लेंगे। इसका गुणा करेंगे तो आपका कितना आएगा, दशमलव दो आएगा, दशमलव दो, देखिए दशमलव वन फाइव आएगा ना, इसको दशमलव दो लिख सकते हैं हम, और इसको करेंगे दशमलव जीरो जीरो फाइव आएगा, दशमलव जीरो फाइव आएगा, ठीक है ना। कुल मिला के इसको कैलकुलेशन है कर लीजिएगा, इसको डिवाइड डिवाइड कर लीजिएगा, ठीक है ना। इसका आंसर जो आपका आएगा विकल्प नंबर आपका सी आएगा, ठीक है ना। नहीं नहीं सी नहीं, बी आएगा, बी नंबर होगा, ये वाला ऑप्शन आएगा, ठीक है ना। इसको कैलकुलेशन कर लीजिएगा, आंसर आपका दशमलव वन नाइन फोर के पावर बारह आएगा। मान लीजिए चार पाँच कुछ नंबर रिपीटेशन होगा तो उसको आप बारह लगा दीजिएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी होगा आपका, लगा लीजिएगा। कैलकुलेशन है कुछ नहीं, बता दिया हमने आपको पहले। इसको इसको जोड़िएगा, इसको इसको घटा के गुणा कर लीजिएगा आपस में, इसका इसमें भाग कर देंगे तो ये आएगा। इसके बाद इन दोनों को पहले गुणा कर लीजिएगा, ऑफ में बॉडमास में पहले ऑफ वाला आता है, गुणा करने के बाद इस तरीके से सॉल्व करिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। चलिए यहीं तक क्लास आपकी थी, यहीं तक क्वेश्चन आपके दिए गए थे। जो भी प्रश्न हमने छोड़ा है कमेंट में ज़रूर बताइएगा कितने, मतलब उसका आंसर क्या होगा, ठीक है।